अब आपको यूपीएससी के प्रैक्टिस के लिए थोड़े से ज़्यादा दिन मिल गए, है ना। तो आपका आप चूंकि आपने देखा कि सिक्सटीन्थ ऑफ जून को आपका जो पेपर है बेसिकली वह शिफ्ट हो चुका है 26 मई से। तो अब देखिए आपके लिए जो PW onlyias है बच्चों, ये लेकर आया है all India open prelims mock test series 2024। Online offline दोनों मोड में अवेलेबल है, फ्री ऑफ कॉस्ट है। जीएस और सीसेट की आप ऑनलाइन दे सकते हैं thirty first March, fourteen April, fifth May and second June को। साथ ही जो हमारे ऑफलाइन सेंटर्स हैं करोल बाग में, मुखर्जी नगर में, पटना एंड लखनऊ, इन चारों सेंटर पर ये ऑफलाइन अवेलेबल है। तो ये all India prelims mock test है, ये आपको एक सेल्फ इवेल्युएशन में हेल्प करेंगे कि आखिर आपका, अ, जो अभी लेवल है प्रीलिम्स का वह क्या है, आपको एक प्रैक्टिस में काफ़ी हेल्प करेंगे फ्री ऑफ कॉस्ट। बाकी इन्फॉर्मेशन के लिए जो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, एप्लीकेशन है, जो कॉन्टैक्ट नंबर है, वहां से आप जानकारी ले सकते हैं। Hello friends, welcome to OnlyIAS Hindi. सभी दोस्तों का बहुत बहुत स्वागत है। सो, आपका indian polity चल रहा है एम लक्ष्मीकांत। अब तक आपके थर्टी चैप्टर्स जो है वह हो चुके हैं, थर्टी वन चैप्टर है ना, थर्टी वन चैप्टर हो चुके हैं। आज है आपका चैप्टर नंबर थर्टी टू और चैप्टर नंबर थर्टी टू में हम बात करने वाले हैं State Council Of Ministers की, यानी राज्य मंत्री परिषद की। देखो, जैसे कि हमने स्टेट गवर्नमेंट लास्ट हमने बा-, अ, जाना था कि जब हम राज्य सरकारों की बात करते हैं तो हमने जिस संसदीय पद्धति, जिस संसदीय प्रणाली को अपनाया, हमने राज्यों के लिए भी ठीक वैसा ही सिस्टम अपनाया जैसा कि केंद्र में है। आज का टॉपिक राज्य मंत्री परिषद है ना। पहले बता दूं आप सभी को, ये टेलीग्राम चैनल है या फिर सर्च कीजिएगा at the rate Manju P W U P S C वाला। बच्चों इसमें आपको क्लासेस का नोटिफिकेशन, क्लासेस की डिटेल, क्लासेस के नोट, सारी चीज़ें मिल जाती हैं। सो या तो स्कैन कर लो या तो फिर सर्च कर लो, ठीक है, ज्वाइन कर लो इस टेलीग्राम चैनल को। तो हमने क्या जाना था लास्ट कि <clears throat> हमने जिस पार्लियामेंट्री सिस्टम को अपनाया, हमने जिस पार्लियामेंट्री सिस्टम को अपनाया, ठीक सेम सेम व्यवस्थाएं हमने की। जैसे कि जब हमने बात की थी प्रेसिडेंट की, राष्ट्रपति की, कुछ सेम व्यवस्था थी गवर्नर के बारे में। कैसी सेम व्यवस्था थी? जैसे कि हमने प्रेसिडेंट की बात की थी कि संघ की कार्यपालिका का प्रमुख होगा, तो राज्यपाल की बात की थी कि जो राज्य है, स्टेट है, उसकी कार्यपालिका का जो मेन प्रमुख है या जो नॉमिनल हेड है वो गवर्नर होगा, ठीक है। इसके अलावा देखो, जो हमने बात पीएम के बारे में की थी वही बात हमने सीएम के बारे में की। अब जो बात हमने केंद्रीय मंत्रिपरिषद के बारे में की थी, सेंट्रल काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के बारे में की थी, केंद्रीय मंत्रिपरिषद, ठीक वैसे ही बातें, ठीक वैसे ही प्रावधान हम पढ़ते हैं राज्य की मंत्रिपरिषद के बारे में। राज्य मंत्रिपरिषद, State Council Of Ministers. तो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स तो दोनों जगह है, बस ये केंद्र का था, ये राज्य का था। आपको एक फैक्ट बताती हूँ, आपको पता है कि हमने केंद्र में मंत्रालयों की बात की थी, मिनिस्ट्रीज की बात की थी। राज्यों के संदर्भ में मिनिस्ट्री नहीं होती है, राज्यों के संदर्भ में हम विभाग बोलते हैं, डिपार्टमेंट बोलते हैं। तो वहाँ पे जब हमने काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स की बात की थी, क्यों था काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स? चूंकि हमने जाना था कि आर्टिकल 74, 75 में कुछ कुछ प्रावधान किए गए हैं। आर्टिकल 74 कहता है कि प्रेसिडेंट की एड एंड एडवाइस के लिए, आर्टिकल 74 कहता है पीएम प्रेसिडेंट की एड एंड एडवाइस के लिए केंद्रीय मंत्रिपरिषद होगी। आर्टिकल 74, यहाँ पर हम बात करेंगे गवर्नर की एड एंड एडवाइस के लिए। आर्टिकल 163 कहता है कि राज्य की मंत्रिपरिषद होगी, राज्य की मंत्रिपरिषद होगी। इसके आगे का एक एक स्टेटमेंट और मैं आपको बता देती हूँ कि यहाँ पे जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स है इसका हेड पीएम है, यहाँ पर जो स्टेट काउंसिल ऑफ मिनिस्टर है उसका हेड सीएम है। तो यहाँ पर सेम सेम व्यवस्था, बिल्कुल एक जैसी व्यवस्था जैसे कि हमने केंद्र में की वही व्यवस्था हमने राज्यों में कर ली। ठीक है, चलो देखो आगे देखते हैं, आगे समझते हैं। सो देखो बेसिकली हमें इसमें पढ़ना क्या क्या है, हमें जानना है चार पांच हमने आर्टिकल्स जानने हैं, संवैधानिक प्रावधान हमें पढ़ने हैं। आर्टिकल 163 क्या कहता है, आर्टिकल 164 क्या कहता है, आर्टिकल 166 क्या कहता है, 67 और 77, इन फाइव आर्टिकल्स की बात हमें करनी है। उसके बाद हम बात करेंगे सेम वही सारी बातें कि आखिर इन मंत्रियों की नियुक्ति कैसे होगी, इनकी योग्यताएं क्या होंगी, इनकी शपथ कैसे लेंगे, इनकी संख्या कितनी होगी, ये किसके प्रति उत्तरदायी होंगे। उत्तरदायित्व बेसिकली हम तीन तरह का देखेंगे। ये जो उत्तरदायित्व बच्चों हम तीन तरह का उत्तरदायित्व देखेंगे, ठीक है। कौन कौन सा, एक तो वही कलेक्टिव, एक तो सामूहिक उत्तरदायित्व की बात करेंगे, एक हम व्यक्तिगत उत्तरदायित्व की बात करेंगे और एक हम विधिक उत्तरदायित्व की बात करेंगे। व्यवस्थाएं ठीक सेम वैसी ही होंगी जैसे कि सेंट्रल काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स में थी, है ना। फिर हम देखेंगे इसका गठन, मतलब हम इसकी संख्याओं की बात करेंगे, देखेंगे कि कितने मंत्री होते हैं, कितने प्रकार के मंत्री होते हैं, उन सब की बात करेंगे। कैबिनेट और कैबिनेट समितियों की बात करेंगे, है ना, जैसे कि वहाँ पर हमने सेंट्रल काउंसिल ऑफ मिनिस्टर में हमने सेंट्रल जो हमने कैबिनेट, संसदीय समितियों, कैबिनेट, इन सब की बात की थी, है ना, उन सब की चर्चा, सेम वही बात सारी व्यवस्थाएं हम यहाँ भी देखेंगे। क्लियर है इतना? तो सबसे पहले तो इस चीज़ को समझो। एक बात और कि हम यहाँ पर आर्टिकल 163 में कहेंगे, आर्टिकल 163 जानते हो क्या है, याद करो आर्टिकल, पहले मैं आपको ये आर्टिकल्स थोड़े से याद कराती हूँ, ठीक है, लास्ट चलते पहले आर्टिकल देखो। आर्टिकल 163 क्या कहता है, एक सौ तिरसठ, वन सिक्सटी थ्री कहता है, ये आर्टिकल ठीक वैसी ही बातें करेगा जैसे कि आर्टिकल आपका 74 कहता है, ठीक है। आर्टिकल आपका 163 जो है ठीक वैसे ही जो बातें हैं वह आपको बताता है, जैसे कि आर्टिकल 74 बताता है, जैसे कि आर्टिकल 74 क्या कहता है कि राष्ट्रपति को एड एंड एडवाइस देने के लिए, सहाय, सहायता और सलाह के लिए एक केंद्रीय मंत्रिपरिषद होगी जिसका हेड पीएम होगा। वही बात हम इसके लिए भी समझ लेते हैं कि आर्टिकल 163 कहता है कि मंत्रिपरिषद के द्वारा राज्यपाल को सहायता व सलाह देना, है ना, और एक मंत्रिपरिषद होगा, इसका हेड जो है सीएम होगा, ये आर्टिकल 163 कहता है, ठीक है। आर्टिकल 164 कहता है कि मंत्रियों से संबंधित कुछ और प्रावधान की बात करता है। आर्टिकल 164 जो है वह मंत्रियों से संबंधित कुछ और प्रावधानों की बात करता है कि जैसे कि मंत्री परि जो मंत्री हैं उनकी नियुक्ति कैसे होगी, उन्हें नियुक्त कौन करेगा, ठीक है, ये बेसिकली किसके प्रसाद, मतलब इनका कार्यकाल क्या होगा, टर्म क्या होगा, सामूहिक व्यक्तिगत रूप से कैसे ये किसके प्रति उत्तरदायी हैं। अगर मान लो कोई ऐसा मंत्री है जो बन गया है बट सिक्स मंथ तक अगर वो किसी भी अगर हम कहें कि राज्य विधायिका का सदस्य नहीं है, देन उस प्रश्न चिन्ह लग जाएगा कि क्या होगा। मतलब कुछ इन सभी बातों की चर्चा हम एक में करते हैं। फिर बात आती है 166 की। एक क्या कह रहा है कि राज्य सरकार के द्वारा कार्यवाही का संचालन, है ना। आर्टिकल 166 क्या कहता है कि बेसिकली राज्य में, याद करो संघ की कार्यपालिका को, संघ की कार्यपालिका का प्रमुख या संवैधानिक प्रमुख की हमने बात की थी, कौन था? जो भी हम कर रहे थे, स्पेशली हम अंतर्राष्ट्रीय संधियों या इन सब की बात कर रहे थे, तब किसके नाम पर हो रही थी सारी चीजें? राष्ट्रपति के नाम पर। अब ठीक वैसे ही राज्य के संदर्भ में जो भी कार्रवाइयां हैं, जो भी निर्णय हैं, किसके नाम पे होंगे? राज्यपाल के नाम पर होंगे। और कोई भी आदेश की प्रभावशीलता ठीक वैसी ही होगी जैसे कि वो कार्य खुद राष्ट्रपति के राज्यपाल के आदेश से है, ठीक वैसे ही जैसे कि केंद्र में राष्ट्रपति के द्वारा, है ना। तो यहाँ पर ये सारी बातें होंगी। 167 कहेगा कि राज्यपाल को सूचना प्रदान करने संबंधी मुख्यमंत्री का दायित्व। कौन सा आर्टिकल है? जब प्रधानमंत्री का संवैधानिक दायित्व है कि राष्ट्रपति या तो जानकारी मांगे तब आपको जानकारी देनी है, या फिर कोई ऐसा विषय जो कि अगर उस विषय से संबंधित कोई उस विषय से संबंधित अगर मान लो केवल विचारार्थ है, उस पर विचार विमर्श भी नहीं हुआ, उस पर चर्चा भी नहीं हुई, तब भी राष्ट्रपति को आपको सूचित करना है। ठीक वैसे ही आर्टिकल 167 जो है वह सीएम के लिए एक दायित्व नियुक्त करता है, वह सीएम के लिए एक संवैधानिक दायित्व बनाता है। आप क्या करोगे? राज्यपाल को सूचना दोगे, राज्यपाल को इन्फॉर्मेशन दोगे, जरूरी है इसलिए दोगे, मांगी जा रही है तो दोगे। मंत्रिपरिषद विचार कर रहा है, बहुत विचार उस पर चर्चा नहीं हुई, तब भी उससे सूचित आपको राज्यपाल को करा देना। तो संवैधानिक दायित्व है, कोई विवेकाधीन शक्ति नहीं है। 177 कहता है कि मंत्रियों के अधिकार सदनों का सम्मान करते हैं। इसमें बताया गया आर्टिकल 177 कहता है कि कोई भी मंत्री, इवन प्रत्येक मंत्री जो है वह सदन में बोलने, कार्रवाई में भाग लेने और जिस सदन का वह सदस्य वहां पे मतदान करने का भी जो अधिकार है वह रखता है। तो ये कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, ठीक है। अब देखो मैं इन आर्टिकल्स की चर्चा करूंगी, उसके पहले मैं एक आध क्वेश्चन पूछ लूँ क्या? नहीं, सारे क्वेश्चन पहले पढ़ा ही देती हूँ, फिर क्वेश्चन पूछती हूँ, ठीक है। चलो, तो अभी हम सबसे पहले देखेंगे कि थोड़ी सी तुलना हम करते हैं, ठीक है, थोड़ा सा हम कंपैरिजन करें फिर आगे हम चलते हैं। तो ये है आपका काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स, ठीक है, ये हम केंद्रीय मंत्रिपरिषद की पहले बात करेंगे, थोड़ी सी तुलना करके आगे बढ़ते हैं, आप समझ जाएंगे। केंद्रीय मंत्रिपरिषद, ठीक है, सेम वही प्रावधानों के ध्यान रखना, भूलना नहीं है। जैसे जैसे देखो, एक तरीका मैं आपको बताती हूँ कि जब आपने राज्यपाल को पढ़ा तब आपने साथ साथ में राष्ट्रपति को पढ़ लिया। राज्यपाल वाला चैप्टर आपका काफ़ी बड़ा था, लगभग तीन घंटे के आसपास का वीडियो था, काफ़ी बच्चों ने देखा भी है ना, बहुत कमेंट्स भी आए थे उसके बारे में। सो, देखो, जैसा कि जब आपने राज्यपाल पढ़ लिया तो अब आपका दायित्व है बच्चों, मैंने तो पढ़ा दिया, मैं फ्री हो गई। आपका दायित्व क्या है कि अब आप राष्ट्रपति से पढ़ो, उसको कंपैरिजन करो, देखो कि कहाँ फंस रहे हो, कहाँ अंतर है। कुछ चीज़ें तो बता दी गई थी, बाकी सारी चीज़ें तो आपने देखनी है ना। अब जैसे कि जब मैंने सीएम बताया तो पीएम से तुलना करके तो मैंने बता दिया, बट बाकी चीज़ें आपको रिवाइज करनी होंगी। तो अब जब मैं आपको मंत्रिपरिषद पढ़ा रही हूँ, राज्य मंत्रिपरिषद पढ़ा रही हूँ, तो आप खुद सोचिए, मेरी भी अपनी लिमिटेशन है, टाइम बाउंड है कि मुझे इसमें आपको केवल ये चैप्टर पढ़ाना है। तो आपको 32 जो चैप्टर है, ध्यान रखना, जब 32 चैप्टर आप पढ़ोगे बच्चों तो इसके साथ मैं एक चैप्टर और आपको बता देती हूँ, आपको चैप्टर नंबर 21 भी पढ़ना है, जो सेंट्रल काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स की हम बात करेंगे, ठीक है, इसको भी आपको पढ़ लेना है। सेंट्रल काउंसिल ऑफ मिनिस्टर, ये आपका चैप्टर नंबर 21 था, ठीक है, इसको आपको पढ़ लेना है। चलो, इसके अलावा state council of ministers, state council of ministers, राज्य मंत्री परिषद, राज्य मंत्री परिषद, ठीक है। आखिर ये है क्यों? तो लास्ट हमने जाना था कि आर्टिकल 74 जो है, आर्टिकल 74 ये क्या कहता है कि राष्ट्रपति को सलाह व सहायता हेतु होगी, राष्ट्रपति को सलाह व सहायता हेतु, सलाह व सहायता हेतु, ठीक है, और इसका अध्यक्ष पीएम होगा। सेंट्रल काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स का जो अध्यक्ष है वह पीएम होगा, ठीक है। अब स्टेट काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स की बात करेंगे, आर्टिकल 163। आर्टिकल 163 क्या कहता है कि जो गवर्नर हैं, राज्यपाल हैं, राज्यपाल को सलाह व सहायता हेतु, राज्यपाल को सलाह व सहायता हेतु, है ना, और इसका अध्यक्ष कौन होगा? अध्यक्ष सीएम होंगे, अध्यक्ष कौन होंगे? सीएम होंगे, मुख्यमंत्री होंगे। ठीक है, समझ में आ गई ये बात। अब एक मैं आपको एक पॉइंट और समझूं कि बेसिकली जब हम मंत्रिपरिषद की बात करेंगे तो मंत्रिपरिषद सलाह दे रही है, चाहे केंद्र के स्तर पर हो तो वह राष्ट्रपति को, राज्य के स्तर पर तो वह राज्यपाल को। तो आखिर ये जो परामर्श दिया जा रहा है वो इस परामर्श की प्रकृति क्या होगी, ये बात हमने इस ये जो परामर्श शब्द है ना, ये परामर्श शब्द का आखिर मतलब क्या है? परामर्श शब्द का मतलब क्या है? क्या ये बाध्यकारी है? राष्ट्रपति पर क्या ये परामर्श बाध्यकारी है? राज्यपाल पर क्या ये परामर्श जो है वह बाध्यकारी है? तो आर्टिकल 163 जो है, ठीक है, आर्टिकल 163 से ही हम समझते हैं कि आर्टिकल 163 से बेसिकली ये अपेक्षित है, मतलब एक एक्सपेक्टेशन इससे सेट कर लिए गए कि राज्यपाल अपने विवेकाधीन को छोड़कर, विवेकाधीन अधिकार उनके क्या-क्या थे? राज्यपाल की जो विवेकाधीन शक्तियां थी वह राष्ट्रपति से ज्यादा थी, ध्यान करो, हमने पढ़ा था राज्यपाल वाले में। तो यहां पर देखो कि कौन सी शक्तियां और विवेकाधीन होगी, इस संदर्भ में क्या न्यायालय के द्वारा प्रश्न चिन्ह किया जा सकता है या समीक्षा की जाती है। तो याद रखना कि राज्यपाल की विवेकाधीन शक्तियों को छोड़कर बाकी जो काम है वह State Council Of Ministers के परामर्श से किए जाएंगे। तो आर्टिकल 163 क्या कह रहा है कि राज्यपाल के विवेकाधीन मामलों को छोड़कर, मामलों या शक्तियों को छोड़कर अन्य कार्य राज्य मंत्री परिषद की सलाह से किए जाएंगे। राज्य मंत्री परिषद की सलाह से, ठीक है। तो अब यहां पर देखो बच्चों, विवेकाधीन शब्द लिखा हुआ है, आखिर इसका मतलब क्या है? तो देखो कौन से काम विवेकाधीन होंगे और इसके संदर्भ में क्या प्रश्न उठाया जा सकता है, क्या प्रश्न उठाया जा सकता है। तो याद रखना कि राज्यपाल की बेसिकली विवेकाधीन जो शक्तियां हैं, है ना, न्यायालय में इसकी कोई जो जांच है क्या की जा सकती है, और अगर इस पे निर्णय होगा तो किसका अंतिम होगा। तो याद रखना विवेकाधीन शक्तियों या विवेकाधीन जो कार्य थे जो राज्यपाल ने अपनी मर्जी अपने विवेक से किए थे, जैसे कि हमने किस आर्टिकल की बात की थी, आर्टिकल 201। आर्टिकल 201 में क्या था कि वह राष्ट्रपति के विचार हेतु किसी विधेयक को रख दे रहे थे, तो वो उनकी विवेकाधीन शक्ति है कि जब उनका विवेक कहेगा कि ये मुद्दा बहुत ज़रूरी है, राष्ट्र हित में ज़रूरी है, केंद्रों से संतुलन बनाने के लिए ज़रूरी है, और इसलिए हम इस महत्व को इस महत्वपूर्ण इस विधेयक को खुद हम परमिशन ना देके राष्ट्रपति के विचार हेतु रख देते हैं। तो ये उनकी विवेकाधीन शक्ति थी। तो यहाँ पर हमने देखा था कि अगर वह विवेकानुसार कार्य कर रहे हैं तो यहाँ पे राज्यपाल का निश्चय अंतिम होगा। विवेकानुसार में विवेकानुसार में राज्यपाल का निश्चय अंतिम होगा। किसे रखना है किसको नहीं रखना है ये भी उन्हीं का अंतिम होगा, इस पे कोई प्रश्न चिन्ह नहीं है। राज्यपाल का निश्चय ही इस पे अंतिम होगा, इस पे प्रश्न नहीं किया जाएगा, ठीक है। अब नेक्स्ट देखो कि राज्य मंत्री परिषद की सलाह से करेगा। हम इस सलाह और परामर्श जो शब्द है हम इसकी बात कर रहे हैं। याद रखना कि किसी मंत्री ने क्या सलाह दी है, क्या सलाह नहीं दी है। तो मंत्रियों द्वारा दी गई जो सलाह है, मंत्रियों द्वारा दी गई सलाह, क्या इसकी जांच की जाएगी? सलाह की जांच नहीं की जाएगी। क्यों सलाह दी, कोई मतलब ही नहीं है इस बात से कि जांच नहीं की जाएगी, ठीक है। मतलब आप इसकी न्यायिक समीक्षा नहीं कर सकते। आप ये जो सलाह मंत्री परिषद दे रहे हैं, मंत्री दे रहे हैं, आप इसकी न्यायिक समीक्षा नहीं कर सकते, ठीक है। एक बात और देखो कि हमने जाना कि राज्यपाल जो है क्या कुछ अपने क्या कुछ अपने मन से काम करता है या केवल मंत्रिपरिषद के सिफारिशों के आधार पर ही काम करेगा। एक केस आया था शमशेर सिंह मामला 1974, शमशेर सिंह मामला 1974, शमशेर सिंह केस 1974। इस केस में जानते हो सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा था? सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि राज्यपाल की जो संतुष्टि है ना किसी मामले में, वो राज्यपाल की अपनी व्यक्तिगत संतुष्टि नहीं है। राज्यपाल की संतुष्टि व्यक्तिगत संतुष्टि नहीं है, व्यक्तिगत संतुष्टि नहीं है, बल्कि जो मंत्रिपरिषद की संतुष्टि है या मंत्रिपरिषद का जो मत है वही मत राज्यपाल का भी होगा, बल्कि मंत्रिपरिषद की संतुष्टि से है। तो ऐसा नहीं है कि राज्यपाल कोई अपने मन का कर लेंगे। राज्यपाल की सहायता के लिए, सलाह के लिए अगर राज्य मंत्री परिषद है तो वह राज्य मंत्री परिषद के साथ जो है वह काम कर रहे हैं। तो कहा गया था इस केस में कि जहां पे वो क्या वह मतलब सीधी सी बात ये देखो कि क्या मंत्री परिषद की वह सलाह के विरुद्ध जा सकते हैं, प्रश्न है एक, है ना, कि क्या क्या राज्यपाल क्या राज्यपाल मंत्री परिषद की सलाह के विरुद्ध जा सकते हैं? क्या आंसर दोगे इस बात का? ऐसे छोटे छोटे से ही क्वेश्चन होते हैं जहां से प्रीलिम्स के आंसर निकलते हैं बच्चों। आंसर होगा नहीं, नहीं जा सकते। तो जो मंत्रिपरिषद की बेसिकली एक सामूहिक संतुष्टि होगी वही राज्यपाल की भी होगी। तो यहाँ पे राज्यपाल का अपना व्यक्तिगत संतुष्टि का मतलब कुछ नहीं है जब तक कि मामला राज्यपाल के विवेकाधीन शक्तियों के अंतर्गत नहीं आता। ठीक है, तो ये परामर्श शब्द की हमने बात कर ली, आर्टिकल 163 की भी हमारी बात हो गई। तो हमने जाना कि बेसिकली कि भारत का जो संविधान है वह ठीक केंद्र के जैसे ही जो संसदीय व्यवस्था है उसका उपबंध राज्य के लिए भी कर रहा था, और राज्य की राजनीतिक बेसिकली कार्य जब हमने बात की थी तो इसमें सबसे टॉप पर कौन था? गवर्नर था। गवर्नर की बात हमारी हो चुकी है। ठीक है, अब हम बात करते हैं आर्टिकल 163, 64, 66, 67 और 77 की। आखिर इन आर्टिकल्स में क्या है? आर्टिकल 163 आप समझ गए। आर्टिकल 163 क्या कह रहा है? ये कह रहा है कि बेसिकली राज्यपाल की सहायता व सलाह हेतु काउंसिल ऑफ मिनिस्टर होगी, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर होगी राज्यपाल की सहायता व सलाह के लिए। ठीक है, के लिए काउंसिल ऑफ मिनिस्टर होगी। इसके अलावा देखो फिर वही बात की परामर्श वाली बात में के अंतर्गत जो हमने पढ़ा था, है ना, जो हमने परामर्श वाली बात के अंतर्गत पढ़ा था कि पहली बात यह है कि राज्यपाल, इसके आर्टिकल 163 क्या कहता है? 163 कहता है कि जो राज्यपाल हैं वह मंत्रिपरिषद की सलाह से ही काम करेंगे, मंत्रिपरिषद की विवेकाधीन कार्यों को छोड़कर, ध्यान रखना, सलाह से ही काम कर रहे हैं। ठीक है, विवेकाधीन जो शक्तियां हैं उनको छोड़कर। इसके अलावा देखो अगर विवेकानुसार कार्य करता है, इस बात को भी लिख ही लो, विवेकानुसार में तो राज्यपाल का जो निश्चय है वह अंतिम होगा। विवेकानुसार कार्य में राज्यपाल का जो निश्चय है या निर्णय है वह अंतिम होगा, इस पे प्रश्न नहीं किया जाएगा। निर्णय अंतिम होगा, इस पे प्रश्न नहीं किया जा सकता है ना। देन नेक्स्ट हम देखेंगे कि मंत्रियों और जो मंत्रियों ने सलाह दी है उसकी भी जांच नहीं की जाएगी, और परामर्श की प्रकृति क्या होगी ये अलग से एक पैरा है इसमें, वो हम पढ़ चुके हैं। ठीक है, और हमने क्या देखा कि मंत्री परिषद की काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स की अगर हम बात करें तो बेसिकली जो सलाह है उसकी जांच नहीं की जा सकती, सलाह की न्यायिक जांच नहीं हो सकती। ठीक है, ये आर्टिकल ये आर्टिकल 163 था। अब थोड़ी सी चर्चा 164 की बात कर ले। 164 देखो, आर्टिकल 164 मंत्रियों से संबंधित कुछ उपबंधों की बात करता है। आर्टिकल 164, आर्टिकल 164 सेम वही। सबसे पहले तो आओ देखते हैं कि आखिर इसमें मंत्री कौन-कौन होंगे। पहली बात तो हमने ये देखा कि भाई टॉप पर जो है वह गवर्नर है। गवर्नर के लिए काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स हैं। काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के जो हेड है वह सीएम है। बट काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स में कौन से मंत्री हैं ये कैसे तय होगा? तो मंत्रियों की नियुक्ति सबसे पहले हम सीखेंगे, देखेंगे कौन करेगा। याद करो जो केंद्रीय मंत्रिपरिषद का है ठीक वही होगा। तो मंत्रियों की नियुक्ति जो है वह कौन कर रहे हैं? राज्यपाल कर रहे हैं। लेकिन राज्यपाल कैसे कर रहे हैं? तो सीएम के परामर्श से कर रहे हैं। मतलब सीएम जिसको बोल रहे हैं कर उसी को रहे हैं। तो सीएम बेसिकली क्या कर रहे हैं, मंत्री कौन होगा, मंत्री कौन होगा, तो बेसिकली ये सिलेक्ट करने का काम ये सीएम का है और मंत्रियों को अपॉइंट करने का जो काम है, फाइनली अगर हम अपॉइंट की बात करें तो ये काम किसका होगा? गवर्नर का होगा। ऐसे मंत्रियों की जो नियुक्ति है वह हो गई। ठीक है, इसके अलावा हम देखें जैसे कि हमने बात की थी कि पीएम की नियुक्ति कौन कर रहा था, हालांकि सीएम जैसे कि पीएम की नियुक्ति राष्ट्रपति कर रहे थे, बट बना केवल उसी को सकते थे जो कि बहुमत दल का नेता हो। ठीक सीएम के बारे में भी यही आता है कि पहले तो गवर्नर क्या कर रहे हैं, सीएम की नियुक्ति कर रहे हैं, बट सीएम भी किसे नियुक्त कर रहे हैं, जो बहुमत दल का नेता हो, और फिर सीएम के परामर्श से अन्य मंत्रियों की नियुक्ति करते हैं, ऐसा आर्टिकल 164 कहता है। इसके अलावा एक और बात देखो बच्चों कि यहाँ पर हम कुछ जनजातीय कल्याण के लिए एक अलग से मंत्री का प्रावधान भी किया गया है। कुछ कुछ राज्यों में जहां पे जनजातियों की आबादी ज्यादा है, जैसे कि हम छत्तीसगढ़, झारखंड, मध्य प्रदेश और ओडिशा की बात करें, छत्तीसगढ़, झारखंड, एमपी और ओडिशा। तो यहाँ पर देखो इन चार राज्यों में एक अलग से जनजातीय कल्याण मंत्री भी होगा जिसकी नियुक्ति राज्यपाल करेंगे। मतलब जनजातियों का काम देखेगा तो जनजातीय कल्याण मंत्री होगा और इस मंत्री की नियुक्ति राज्यपाल करेगा। याद रखना कि पहले बिहार के लिए भी था, पर चूंकि बिहार के लिए उतना ज्यादा वहां पे जनजातीय नहीं है, इसलिए बाद में एक संविधान संशोधन करके 94 संविधान संशोधन के द्वारा बिहार को इस बाध्यता से हटा दिया गया। अब केवल चार राज्यों में छत्तीसगढ़, झारखंड, एमपी, उड़ीसा, यहाँ पे अलग से एक जनजातियों के कल्याण के लिए एक अलग से जो मंत्री है बेसिकली वह नियुक्त किया जाता है गवर्नर के द्वारा। ठीक है, चलो नेक्स्ट हम देखेंगे। अब अगर हम ये देखें कि आखिर इनकी जो संख्या है काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स की वह कितनी होगी।
सेम केंद्रीय मंत्रिपरिषद का है। मंत्रिपरिषद की जो संख्या है वो कितनी होगी? तो कहते हैं कि प्लस सीएम, सीएम को जोड़कर जो मंत्री होंगे उनकी संख्या विधानसभा के 15% से अधिक नहीं होगी। जैसे कि हमने केंद्रीय मंत्रिपरिषद में समझा था कि लोकसभा के 15% से अधिक केंद्रीय मंत्रिपरिषद नहीं होगी, तो विधानसभा की, किसी भी राज्य की जो विधानसभा है तो विधानसभा की संख्या के, सदस्य संख्या के 15% से अधिक नहीं होगी। अगर हम इंडिया की बात करें, इंडिया में आप ऐसा स्टेट बता सकते हैं जिसकी स्टेट जो असेंबली है, लेजिस्लेटिव है, जिसमें सबसे ज़्यादा मेंबर हो, तो यूपी की लेजिस्लेटिव असेंबली। जैसे कि यहाँ पर मैं आपको एक एग्जांपल बताती हूँ कि यूपी की जो विधानसभा की अगर हम बात करें, सबसे ज़्यादा मेंबर्स है इंडिया में। अगर किसी विधानसभा में, so largest legislature in India, largest legislature in India UP, जानते हो कितने मेंबर्स? 403, 403 मेंबर्स। याद रखना है इस 403 में एंग्लो इंडियंस जो नियुक्त करता था राज्यपाल एक, उसको भी इसमें काउंट किया गया है। तो 403 मेंबर्स की बात यहाँ पर की गई। बट जब हम यहाँ का काउंसिल ऑफ मिनिस्टर देखेंगे तो जानते हो इसमें कितने सदस्य होंगे? अब आप 400 के हिसाब से निकाल लो 15%, तो लगभग 60 मेंबर्स जो हैं वह इसके काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स में होंगे, इससे ज्यादा नहीं होंगे। क्या कोई न्यूनतम संख्या, ये तो अधिकतम बात हो गई कि इससे अधिक नहीं होगी, क्या कोई न्यूनतम सदस्य संख्या भी है? तो यस। तो अगर हम न्यूनतम सदस्य संख्या की बात करें तो न्यूनतम 12 से कम नहीं होगी। न्यूनतम जो सदस्य संख्या है वह कितनी? 12। और मोर देन की बात करेंगे तो विधानसभा की 15% से बेसिकली अधिक नहीं होगी। क्लियर है? क्लियर है इतना? अब देखो इसके बारे में कुछ और पॉइंट्स, ये आप चार राज्य लिख लीजिएगा, है ना, कि जनजातीय कल्याण मंत्री जो है वे आखिर कहाँ कहाँ होंगे। अच्छा ये देखो कि अगर मान लो एक केस हम देखते हैं कि अगर किसी को एंटी डिफेक्शन लॉ के अंतर्गत अयोग्य करार दिया, दल बदल, अगर दल बदल के आधार पर अयोग्य है तो क्या ऐसा पर्सन मंत्री बन सकता है? नहीं। तो याद रखना कि ये मंत्री के लिए भी अयोग्य हो जाता है, मंत्री पद के लिए भी ये क्या है, मंत्री पद के लिए भी ये अयोग्य माना जाएगा।
ठीक है, दल बदल के आधार पर। एक और देखो कि अगर हम ये देखें कि जो मंत्री यहाँ पे नियुक्त हुए हैं, इन मंत्री का टर्म क्या होगा, ये जो मंत्री हैं वो कब तक मंत्री रहेंगे। सीधी सी बात यह है कि ये जो मंत्री हैं वह कब तक रहेंगे, तो कहा जाता है कि ये राज्यपाल के प्रसाद पर्यंत रहेंगे, केंद्र के संदर्भ में राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत। प्रसाद पर्यंत मतलब, लेकिन इसका मतलब ये भी नहीं है कि राज्यपाल जब चाहे तब हटा सके। अगर मुख्यमंत्री जो सीएम है अगर ये कह देता है हटाने के लिए तब हटाते हैं, तो राज्यपाल के प्रसाद पर्यंत अपने पद पर रहते हैं। इसके अलावा हम देखें कि इनका जो है वह सामूहिक उत्तरदायित्व किसके लिए है, तो याद करो केंद्रीय मंत्रिपरिषद का सामूहिक रूप से किसके लिए उत्तरदायित्व थी, तो इसका सामूहिक उत्तरदायित्व जो है राज्य मंत्रिपरिषद का वह विधानसभा के लिए होगा, विधान परिषद के लिए होगा। तो सामूहिक उत्तरदायित्व विधानसभा हेतु होगा। और अगर सामूहिक उत्तरदायित्व विधानसभा के लिए है तो विधानसभा में अगर अविश्वास प्रस्ताव आ जाए तो क्या अविश्वास प्रस्ताव के बाद इन्हें त्यागपत्र देना होगा? बिल्कुल देना होगा, है ना, क्योंकि ये तभी तक हैं जब तक कि विधानसभा में इन्हें जो बहुमत है बेसिकली वह प्राप्त है। अगर हम शपथ की बात करें तो भाई नियुक्त तो यही कर रहे हैं, तो जो शपथ होगी ना वो भी गवर्नर ही दिलाएंगे। शपथ कौन दिलाएंगे? बेसिकली गवर्नर दिलाएंगे, या फिर अगर गवर्नर नहीं है या फिर गवर्नर है और ये दिलाने की पोजीशन में नहीं है तो फिर ऐसे में जो गवर्नर है उनके द्वारा नियुक्त किया गया कोई व्यक्ति जो है इनको पद और गोपनीयता की शपथ जो है वह दिलाएगा। अब एक और प्रश्न उठता है कि अगर मान लो कोई जो मंत्री है वह किसी भी दल से संबंधित नहीं, आ, किसी भी आ, आ, हम कहें सदन से, सदन का मेंबर नहीं है, मान लो कोई ऐसा मंत्री है जो किसी भी सदन का मेंबर नहीं है, तब क्या होगा? इसका उत्तर वही होगा जो कि केंद्रीय मंत्रिपरिषद का था, किसी भी सदन का सदस्य नहीं है। अगर नहीं है तब क्या होगा? क्या ये मंत्री बन सकता है? तो ये मंत्री तो बन सकता है, पर ये बनेगा सिक्स मंथ के लिए, क्योंकि अगर आपने छः माह के बीच आपको क्या करना होगा, छः माह तक ही मंत्री रहेगा, और आपको अगर इसके आगे मंत्री रहना है तो आपको कोई भी सदन जो है, कोई भी सदन ज्वाइन करना होगा, कोई भी जो सदन है इसमें आपको नियुक्त हो जाना चाहिए, तभी आप आगे मंत्री पद कंटिन्यू करेंगे। अगर छः माह में आप किसी विधानमंडल के सदस्य नहीं बन पाते हैं तो फिर आप कंटिन्यू नहीं कर सकते। तो यहाँ पर क्या है कि हमने आर्टिकल 164 की बात की। आर्टिकल 164 ये बताता है कि मंत्रियों की नियुक्ति कैसे होगी।
ये कब तक मंत्री रहेंगे, कैसे मंत्री रहेंगे, दल बदल के आधार पर योग्य है, छः महीने अगर आ, कहीं किसी के सदन के मेंबर नहीं है तो सिक्स मंथ तक ही मंत्री रह सकते हैं, इसके अंदर उन्हें किसी सदन का सदस्य हो जाना होगा, ठीक है। और सामूहिक उत्तरदायित्व विधानसभा के प्रति है। संख्या की बात करें तो अधिकतम संख्या विधानसभा की पंद्रह प्रतिशत से अधिक नहीं होगी, न्यूनतम बारह बारह मेंबर, बारह प्रतिशत नहीं है, ध्यान रखना, न्यूनतम बारह मेंबर की बात हो गई, ठीक है, बारह मेंबर से कम नहीं होगी। और लार्जेस्ट लेजिस्लेचर और इन इंडिया की बात करेंगे तो यहाँ पर यूपी है चार सौ तीन विथ एंग्लो इंडियन की बात हुई है चार सौ तीन में, ठीक है। और सो मेंबर्स, और अगर हम देखें तो मेंबर्स इसमें कितने, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स में साठ मेंबर्स हैं। ये एक एग्जाम्पल हमने देखा, ठीक है, क्लियर है। अच्छा, अगर हम ये देखें कि इनको वेतन भत्ते, शपथ की तो बात कर ली, वेतन भत्ते कौन देगा, तो ये इनको वेतन भत्ते क्या मिलेंगे, ये राज्य का जो विधानमंडल है ये तय करेगा, विधानमंडल वेतन भत्ते तय करेगा, ठीक है, क्लियर है। ये आर्टिकल 164 हो गया। तो आर्टिकल 163 हो गया, राष्ट्रपति को सहायता सलाह के लिए मंत्रिपरिषद होगी राज्य में। 160, 64 हो गया, 164 जिसमें कि ये सारी बातें हो गई, ठीक है। चलो अब हम चलते हैं आगे और हम बात करते हैं अब एक क्वेश्चन देखो जरा, मुझे नहीं लगता ये प्रश्न आपसे गलत होना चाहिए। राज्य विधानमंडल के सदस्य दल बदल के आधार पर, राज्य विधानमंडल के सदस्य दल बदल के आधार पर अयोग्य हुए, योग्य नहीं, ये अयोग्य है, अयोग्य हुए तो मंत्री पद के लिए भी अयोग्य होंगे। यस, यही पढ़ा हमने। मंत्री परिषद सामूहिक रूप से राज्यपाल के लिए उत्तरदायी होगी। बच्चों सामूहिक है, ध्यान रखना, तो यहाँ पर हम कलेक्टिवली और इंडिविजुअल फर्क होता है। सामूहिक रूप से तो ये विधानसभा के लिए थी उत्तरदायी, और अगर हम व्यक्तिगत बात करें तब व्यक्तिगत इसलिए क्योंकि राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत है, सो इंडिविजुअली बेसिकली इनका उत्तरदायित्व इंडिविजुअली किस पर होगा, राज्यपाल पर होगा। तो यहाँ पर देखा सामूहिक रूप से राज्यपाल के लिए नो, है ना, ये जो है बेसिकली आपका गलत स्टेटमेंट हो गया क्योंकि यहाँ पे राज्यपाल नहीं होगा। राज्य में मुख्यमंत्री सहित मंत्री परिषद की संख्या विधान परिषद की पंद्रह, अब देखो यहाँ पे विधानसभा नहीं विधान परिषद है। तो हमने संसदीय व्यवस्था में क्या अपनाया है बच्चों कि राज्य में विधान परिषद उच्च सदन है, विधान परिषद अपर हाउस है ना, ये उच्च सदन है जैसे कि राज्यसभा, और विधान परिषद निम्न सदन है, माफ कीजिएगा विधानसभा, ठीक है। तो जो विधानसभा है ये क्या है, निम्न सदन है, तो सामूहिक रूप से ये विधानसभा के लिए उत्तरदायी है। तो विधान परिषद की 15% से अधिक और 12 से कम नहीं होगी, 12 से कम नहीं होगी ये बात तो सही है, पर मंत्री सहित मंत्री परिषद की सदस्य संख्या विधान परिषद नहीं बल्कि विधानसभा। सो यहाँ पर फर्स्ट जो है ये आपका केवल सही है। अगर प्रश्न पूछा कौन सा स्टेटमेंट सही नहीं है तो यहाँ पर 2 और 3 बेसिकली गलत है। क्लियर हो गया, आगे चले। अब हम नेक्स्ट बात करेंगे आर्टिकल 166 और 167 की। आर्टिकल 166 और 167 की। आर्टिकल 166 राज्यपाल के संदर्भ में 166 कहता है कि राज्य के राज्यपाल द्वारा कार्यवाही का जो संचालन है बेसिकली वह किया जाएगा। राज्य के राज्यपाल द्वारा कार्यवाही का जो संचालन है वह किया जाएगा। राज्य के राज्यपाल द्वारा कार्यवाही का संचालन, ठीक है। अब देखो इसमें कुछ बातें और जो हैं वह शामिल हैं, जैसे कि हम देखेंगे कि राज्य की जो कार्यपालिका शक्ति है या राज्य की जो कार्यपालिका कार्रवाई है वो बेसिकली राज्यपाल के नाम से होगी। जैसे कि हमने संघ की कार्यपालिका की जो कार्रवाइयां हैं वह राष्ट्रपति के नाम पर होती हैं। तो यहाँ पर याद रखना कि जो भी राज्य सरकार की कार्यपालिका कार्रवाइयां हैं इसमें शामिल होगा राज्य की कार्यपालिका कार्यवाहियां राज्यपाल के नाम से, राज्यपाल के नाम से होगी, ठीक है। दूसरी बात देखो, राज्य में जो भी काम हो रहे हैं या जो दस्तावेज है या निर्णय है, दस्तावेज या निर्णय, ठीक है, जो भी हो रहे हैं ये बेसिकली कैसे होंगे, इनकी प्रभावशीलता कुछ ऐसी होगी जैसे कि ये जो काम है ये डायरेक्ट राज्यपाल के द्वारा किए गए हैं। इनकी प्रभावशीलता क्या है कि राज्यपाल द्वारा किए गए हैं, राज्यपाल मतलब अगर मान लीजिए कि जैसे कि राज्य में कोई नया बिल आया तो उस बिल की प्रभावशीलता क्या है? उसकी प्रभावशीलता ये है कि ये राज्यपाल के द्वारा ही किए गए हैं। अब इसमें ऐसा नहीं कहा जाएगा कि राज्यपाल ने व्यक्तिगत रूप से इस काम को नहीं किया, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के परामर्श से किया या फिर कहीं और किया, इन्होंने तो केवल मोहर लगाई, ऐसा कुछ नहीं होगा। तो याद रखना कि ये बेसिकली इस पे, इस बात के लिए, इस आधार पर प्रश्न नहीं किया जाएगा कि ये राज्यपाल के द्वारा निर्मित नहीं है, इस बात को याद रखना। तो प्रभावशीलता कैसी होगी कि राज्यपाल के द्वारा किए गए हैं और इस पर प्रश्न नहीं किया जाएगा, प्रश्न नहीं किया जाएगा, प्रश्न नहीं किया जाएगा कि राज्यपाल द्वारा नहीं किए गए या किसी और की सहायता से किए गए। तो इस आधार पर इस पर प्रश्न चिन्ह जो है वह देखो, संविधान में कई ऐसी व्यवस्थाएं कर दी गई हैं कि उस पर प्रश्न चिन्ह ना, ना उठाया जा सके। जैसे कि हमने देखा कि संघ की कार्यपालिका में जो भी निर्णय है, जो भी दस्तावेज है, जो भी विधिक कार्य है, वो बेसिकली ठीक वैसे ही किए जा रहे हैं जैसे कि राष्ट्रपति ने व्यक्तिगत रूप से किए हो। अब राष्ट्रपति खुद तो काम नहीं कर रहे थे, राष्ट्रपति कैसे कर रहे थे कि आर्टिकल 74 के अंतर्गत जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स थी, जिसका कि अगर हम देखें तो अध्यक्ष जो है वह पीएम थे, उनकी सहायता सलाह से कर रहे थे, लेकिन फिर भी जो भी संघ की कार्यपालिका के कार्य और दस्तावेज होंगे वो खुद कुछ ऐसे ही प्रभावशील होंगे कि उन्हें डायरेक्ट रूप से राष्ट्रपति ने किया है और इस आधार पर उस पर प्रश्न चिन्ह नहीं उठाया जाएगा। बेसिकली प्रश्न चिन्ह नहीं उठाया जा सकता कि ये कार्य व्यक्तिगत रूप से उनके द्वारा नहीं किए गए। सो सेम व्यवस्था बच्चों राज्यपाल के लिए, सेम व्यवस्था। अगर ऐसा हो ना कभी कि राज्यपाल या फिर मुख्यमंत्री या केंद्रीय मंत्री परिषद और राज्य राज्य मंत्री परिषद बेसिकली अगर इनके बारे में भूल जाओ, इनके बारे में भूल जाओ तो अब सीधा जो सेंट्रल में है, सीधा जो केंद्र सरकार में व्यवस्थाएं हैं उसको एक बार याद कर लेना। आपको एज इट इज व्यवस्थाएं वैसे ही मिलेंगी, एक आध एक्सेप्शन मिलेगा बट वो हजार में एक एक्सेप्शन मिलेगा, अपवाद मिलेगा बट वो बहुत कम अपवाद मिलेगा, ठीक है। चलो, सो ये हो गया दूसरा। अब देखो तीसरा है कि बेसिकली राज्यपाल क्या राज्य सरकार के लिए कुछ नियम वगैरह बना सकता है? तो हाँ भाई बना सकता है। तो राज्यपाल राज्य की कार्यवाही के लिए, राज्य की कार्यवाही और मंत्री के बीच में और मंत्रियों के बीच में बेसिकली सुगमता रहे, मंत्रियों के बीच, ठीक है, व्यवहार और चीजें ठीक से बनी रहे, एक समन्वय रहे, इसके लिए रूल बना सकता है, रूल्स बना सकता है, नियम बना सकता है। ऐसे तो राष्ट्रपति भी बना सकते हैं। अब अगर मैं आपसे ये कहूँ कि राष्ट्रपति जो हैं वह संघ की कार्यवाहियों और मंत्रियों के बीच में सुगमता लाने के लिए, आवंटन के लिए नियम बना सकते हैं, लेकिन राज्यपाल ऐसा नहीं कर सकता, क्योंकि राज्य में तो सीएम बनाता है, तो गलत हो जाएगा ये स्टेटमेंट, है ना। हमेशा कंपैरिजन करके पढ़ो, कभी भी राज्य सरकार को पढ़ना है, राज्य की व्यवस्थाओं के बारे में पढ़ना है, हमेशा केंद्र से कंपेयर करो, क्योंकि जब क्वेश्चन आएगा ना बच्चों तब हमेशा कंपैरिजन बेस पे आएगा, ठीक है। वो चलो नेक्स्ट हम देखते हैं, ये तो, तो 166 हो गया ना, तो 63 हो गया, 64 हो गया, 66 हो गया। अब 167 की हम बात कर लें, 167 आखिर क्या कहता है? आर्टिकल 167 आखिर क्या कहता है? ये कहता है जैसे कि प्रधानमंत्री का संवैधानिक कर्तव्य था कि राष्ट्रपति के द्वारा सूचना मांगे जाने पर या जब जरूरी हो तो वह मंत्रिपरिषद के निर्णयों से अवगत कराए राष्ट्रपति को, ठीक वैसे ही कुछ व्यवस्थाएं आर्टिकल 167 की है। और आर्टिकल 167 में मुख्यमंत्री के कर्तव्यों की बात की, मुख्यमंत्री के कर्तव्य, और इनका कर्तव्य जो है वह मेन क्या है, इनका कर्तव्य होगा कि ये राष्ट्रपति को जानकारी दें, माफ कीजिएगा राज्यपाल होगा, ठीक है, ये राज्यपाल को जानकारी दें। किस संदर्भ में जानकारी दें? राज्यपाल को इंफॉर्मेशन दे, किस संदर्भ में इंफॉर्मेशन दे? तो चाहे ये जो इंफॉर्मेशंस हैं प्रशासन के संबंधी हो, विधान के संबंधी हो, प्रशासन व विधान संबंधी, प्रशासन व विधान संबंधी सूचनाएं हो, ठीक है, मांगे जाने पर सूचना, मांगे जाने मतलब राष्ट्रपति रा, राज्यपाल जब मांगे तो मांगे जाने पर सूचना देना, मांगे जाने पर सूचना देना। और तीसरा है कि जो विचारार्थ मामले हैं उन पर भी जानकारी देना, विचारार्थ मामलों पर, विचारार्थ मामलों की जानकारी देना। निर्णय हो ना हो, चर्चा हो ना हो, अगर विचार हेतु भी रखे गए हैं तब उसके बारे में भी जो इन्फॉर्मेशन है वह राज्यपाल को दी जाए, ऐसा आर्टिकल 167 जो है वह कहता है। इसमें कहा कि प्रत्येक राज्य के, ऐसा नहीं कि किसी पर्टिकुलर राज्य की बात करें, प्रत्येक राज्य के मुख्यमंत्री का ये संवैधानिक दायित्व है कि वह बेसिकली मंत्री परिषद के द्वारा जो भी राज्य के प्रशासन के मामले हैं, जो भी निर्णय है, जो भी विधायन है, प्रस्ताव है, उसको राज्यपाल को बेसिकली सूचित करेंगे। जब आवश्यक हो तब सूचित करेंगे, राज्यपाल मांगे तो सूचित करेंगे, और अगर राज्यपाल चाहेगा तो मंत्री परिषद के समक्ष जो भी ऐसे मामले रखे गए हैं जिस पर निर्णय लिया जाना बाकी है, निर्णय नहीं हुआ है, तब भी ऐसे मंत्री परिषद के विचारार्थ रखे हुए निर्णयों को राज्यपाल को वह सूचित करेंगे। अब देखो, जैसे कि मैं आपको स्टेटमेंट बताती हूँ।
कि राज्य के प्रशासन व विधि संबंधी कार्य या विधायन संबंधी सूचनाएं देना अनिवार्य है, लेकिन विचारार्थ मामलों पर जो राज्यपाल है, इसी तरह की शब्दावली आप देखते हैं, परंतु विचारार्थ मामलों पर राज्यपाल को सूचना देना आवश्यक नहीं है, गलत हो जाएगा, क्योंकि अगर संविधान के एक आर्टिकल में एक आर्टिकल डेडिकेटेड है इसके लिए, तीन बातें इसमें लिखी गई हैं, उसमें एक बात ये भी लिखी है कि विचारार्थ अगर मामला है, निर्णय लिया जाना बाकी है, पर उस पर भी सूचना आपको देनी होगी, तो इसमें कोई इफ बट नहीं है। अब देखो आर्टिकल 177 भी यही समझ लो, छोटा सा है आर्टिकल 177। आर्टिकल 177 क्या कहता है कि बेसिकली जो मंत्री है ना, मंत्रियों को सदन में, सदन की कार्यवाही में बोलने और भाग लेने का अधिकार है। कार्यवाही में बोलने व भाग लेने का अधिकार है, लेकिन जिसका वह, जिस विधानमंडल का वह सदस्य होगा वहां पे वह वोट भी देगा। याद करो केंद्रीय मंत्रिपरिषद में हमने देखा था कि लोकसभा का जो सदस्य है वह राज्यसभा की कार्रवाई में भाग ले सकता है, बोल सकता है, ठीक वैसे ही लोकसभा के बारे में भी है। लेकिन अगर हम देखेंगे वोट कहाँ कर सकता है, तो वो जिस सदन का सदस्य है वोटिंग केवल वहीं मिलेगी, है ना, जिस सदन का सदस्य। एक प्रश्न मैं आपको पूछती हूँ, कमेंट करके बताइएगा कि मंत्रियों के अलावा, मंत्रियों के अलावा ऐसा कौन सा संवैधानिक पद है, मंत्रियों के अलावा ऐसा कौन है जिसको कि ये अधिकार प्राप्त है कि वह अगर चाहे तो बेसिकली सदन की कार्रवाई में भाग ले सकता है, बोल सकता है, लेकिन वो वोट नहीं कर सकता। ये आपको कमेंट करके बताना, मैंने बताया है क्लास में। सो 167 और uh, 177 की बात हो गई है ना। आगे चले तो इस तरीके से हमारा फर्स्ट जो है वह कंप्लीट हो गया कि संवैधानिक प्रावधान 163। अब आपको याद आना चा, आ, आना चाहिए इसमें क्या है। वो आपकी टेक्निक है कि आप किन वर्ड्स को याद रख रहे हैं, कैसे आप इनको याद रख रहे हैं, ठीक है, ये आपका कॉल है। अब देखो परामर्श की प्रकृति को हम देख चुके हैं कि मंत्रियों ने बेसिकली कोई परामर्श क्यों दिया है, न्यायालय में प्रश्न चिन्ह नहीं उठाया जा सकता कि आखिर ये सलाह आपने दी तो क्यों दी राज्यपाल को, तो इस पर नहीं होगा, ठीक है। मंत्रियों की नियुक्ति की अगर हम बात करेंगे, शपथ और वेतन की बात हो गई। मंत्रियों की अगर हम नियुक्ति की बात करेंगे बच्चों, तो नियुक्ति कैसे होगी, राज्यपाल करेंगे। राज्यपाल कैसे करेंगे, क्या किसी भी व्यक्ति को उठा के कर देंगे? तो नहीं। तो यहाँ पर जो समझ चुके हैं, बट इसको एक बार सीक्वेंस के रूप में भी हम देख लेते हैं। परामर्श की प्रकृति की हमारी बात हो गई, इसको मैं डिलीट कर देती हूँ, ठीक है। चलो अब मंत्रियों की नियुक्ति की बात आ गई। सो बेसिकली नियुक्ति हमने देखा था कि जो गवर्नर हैं, जो राज्यपाल हैं, राज्यपाल इन्हें नियुक्त करेंगे, ठीक है। बट इन्हें सिलेक्ट करने का काम सीएम का होगा, मुख्यमंत्री के परामर्श से, मुख्यमंत्री के परामर्श से, ठीक है। जो गवर्नर है वह इनको नियुक्त करेंगे कि जो मंत्री है आखिर वह कौन होगा। अगर हम बात करें इन मंत्रियों के पास कौन से विभाग होंगे, मंत्रालय नहीं होंगे। मंत्रालय तो संसद, मंत्रालय जो है वह बेसिकली आपके केंद्रीय मंत्रिपरिषद में की बात हो गई है ना, या केंद्र में जो है वह मंत्रालय होंगे, राज्यों में विभाग होंगे। राज्यों में क्या होंगे, विभाग होंगे, ठीक है। सो यहाँ पर देखो कि बेसिकली अगर हम नियुक्ति की बात करें तो यहाँ पर अन्य जो मंत्रियों की नियुक्ति है वह मुख्यमंत्री के परामर्श से बेसिकली कि गवर्नर के द्वारा जो है वह की जाएगी। और कौन बनाया जाएगा, कौन नहीं बनाया जाएगा, किसे कौन सा विभाग मिलेगा, उसको अगर सफल सफल करना हो उनके पोर्टफोलियो, उनके विभाग को, ये काम जो है वह बेसिकली किसका होगा, मुख्यमंत्री का होगा, ठीक है। अच्छा देखो एक बात और सुनो, लेकिन हमने देखा कि जैसे छत्तीसगढ़ है, झारखंड है, एमपी और उड़ीसा है, यहाँ पे एक जनजातीय मंत्री होगा, आदिवासी मंत्री भी होगा। पहले ये बिहार के लिए भी प्रावधान किया गया था, लेकिन बाद में हमने देखा था कि इसे 94 जो संविधान संशोधन है उसके द्वारा इसको हटा दिया गया था, ठीक है। अच्छा एक बात और हम जान चुके हैं कि अगर मान लीजिए एक ऐसे व्यक्ति को मंत्री नियुक्त कर दिया जाता है जो किसी भी विधानमंडल का सदस्य नहीं है, तब ऐसे में क्या होगा कि विद इन सिक्स मंथ उसको किसी एक विधानमंडल का जो सदस्य वह बनना होगा, वरना वो मंत्री के पद पर अब नहीं रह सकता। मतलब अगर मैं आपसे ये कहूँ कि कोई एक व्यक्ति बिना विधानमंडल का सदस्य बने मंत्री बन सकता है, तो आंसर तो इसका हाँ होगा। लेकिन अगर मैं आपसे डेडलाइन पूछूं कि कब तक रह सकता है, तो केवल सिक्स मंथ तक ही वह रह सकता है, इससे ज्यादा नहीं रह सकता, ठीक है। अच्छा अगर मैं मंत्रियों की शपथ की बात करूं तो हमने देखा कि जो इनको शपथ है बेसिकली वह गवर्नर दिलाएंगे, गवर्नर पद और गोपनीयता की शपथ दिलाएंगे, ठीक है। जो गवर्नर है वह पद व गोपनीयता की शपथ दिलाएंगे, पद व गोपनीयता की शपथ दिलाएंगे। यूपीएससी क्वेश्चन पूछता है कि जो मंत्री हैं वो केवल पद की शपथ लेते, गोपनीयता की शपथ नहीं लेते, या राज्य मंत्री परिषद के मंत्री पद और गोपनीयता की शपथ नहीं लेते, गलत हो जाएगा। तो यहाँ पे पद और गोपनीयता का मतलब क्या है? गोपनीयता का मतलब है कि जब तक किसी बात को जरूरी ना हो या फिर पूरा मंत्री परिषद अगर ना चाहे तब तक वह उस मामले को बाहर जो है वह किसी से नहीं कहेंगे जब तक कि ऐसा कोई निर्णय ना हुआ हो। तो बेसिकली कॉन्फिडेंशियल जो है उसका ये ख्याल रखेंगे। तो शपथ की जब हम बात करेंगे तो ये दिलाएंगे। इसके अलावा अगर हम देखेंगे कि इनके वेतन भत्तों का क्या होता है तो विधानमंडल के द्वारा वेतन भत्ते जो है वह तय किए जाएंगे, ठीक है। चलो अब आगे हम देखेंगे कि इनके बेसिकली आओ जरा एक क्वेश्चन देखो। मंत्रिपरिषद के संदर्भ में निम्न पर विचार कीजिए। फर्स्ट स्टेटमेंट कहता है कि संविधान में मंत्रिपरिषद की निश्चित संख्या और वर्गीकरण का उल्लेख नहीं किया गया। क्या संविधान में ऐसा किया गया है? वर्गीकरण का उल्लेख नहीं किया गया है, बल्कि इसे समय और परिस्थिति की आवश्यकता के अनुसार प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्री पर छोड़ दिया गया है। प्रधानमंत्री केंद्र के संदर्भ में, मुख्यमंत्री राज्य के संदर्भ में। क्या स्टेटमेंट सही होगा? यस। संविधान में तय नहीं किया गया है, इवन संविधान में उप मुख्यमंत्री की भी बात नहीं की गई। तो अगर राजनीतिक परिस्थितियाँ ऐसी हो, हो जाती है कि मान लीजिए जो दो लोग हैं वह प्रधान है, फिर जो दो लोग हैं उनकी राजनीतिक पकड़ इतनी ज़्यादा है कि अगर एक को हमने कोई पद नहीं दिया तो बेसिकली असंतोष जो है वह पार्टी में बढ़ जाएगा, लोगों में बढ़ जाएगा। तो समटाइम क्या होता है कि राजनीतिक परिस्थितियों के मद्देनजर ही हमने उप प्रधानमंत्री और उप मुख्यमंत्री जैसे जो पद है बेसिकली ये बनाए, तो बेसिकली इनका स्थानीय और राजनीतिक कारणों से इनका महत्व ज़्यादा होता है। ठीक है, तो मुख्यमंत्री पर बेसिकली छोड़ दिया गया कि राज्य मंत्री परिषद की ये विवेक, मतलब संविधान की बात करें कि संविधान में ऐसा नहीं है। वो बात अलग है कि आगे हमने एक संविधान संशोधन के द्वारा इस बात को तय कर दिया कि विधानसभा की पंद्रह प्रतिशत से अधिक नहीं होगी। किसी राज्य में मुख्यमंत्री सहित विधायिका में, अगर जैसे ऐसा भी क्वेश्चन मैं आपको दे दूँ कि मुख्यमंत्री के अलावा पंद्रह प्रतिशत से अधिक नहीं होगी, वो भी गलत हो जाएगा, इंक्लूड सीएम, है ना। सो राज्य विधायिका में मंत्रियों की संख्या बारह, ठीक है, संख्या बारह से कम नहीं होनी चाहिए। और यहाँ पे क्लॉज में लिखा है इक्यानवे संविधान संशोधन दो हज़ार तीन। क्या ये सही है? इक्यानवेवां संविधान संशोधन, क्या इसी के द्वारा इसकी अधिकतम और न्यूनतम संख्या तय की गई थी? यस, बिल्कुल सही बात है। ये राज्य मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से राज्य विधानसभा के प्रति उत्तरदायी होती है, ये बात मैं आपको बता चुकी अभी, है ना। सो यहाँ पर कौन सा स्टेटमेंट सही होगा? ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, तो यहाँ पे हम मंत्रिपरिषद के गठन की बात करेंगे तब जाके देखेंगे। एक और देखो, मंत्रिपरिषद और मुख्यमंत्री के संबंध में निम्न पर विचार कीजिए। राज्यपाल केवल उन्हीं व्यक्तियों को मंत्री के रूप में नियुक्त करता है जिनकी सिफारिश मुख्यमंत्री के द्वारा की जाएगी। यहाँ पे केवल शब्द लिखा हुआ है, क्या उसके अलावा, केवल शब्द क्या बताता है कि इसके अलावा वो कुछ नहीं कर सकते? क्या ऐसा है? वह मंत्रियों के बीच में विभागों का आवंटन और फेरबदल कर सकते हैं, फेरबदल मुख्यमंत्री भी लिखा हुआ है। ठीक है, वह पद से इस्तीफा देकर मंत्रिपरिषद का विघटन कर सकते हैं क्योंकि मुख्यमंत्री मंत्रिपरिषद का प्रमुख होता है। क्या आंसर होगा?
विभागों का आवंटन फेरबदल कौन कर रहा है? सीएम कर रहे हैं। अगर मंत्री, देखो जैसे कि हमने देखा था कि प्रधानमंत्री चंद्रमा है, अगर बाकी मंत्री जो है वह तारे हैं तो तारों के बीच में चंद्रमा की संज्ञा पीएम को दिए, वैसे ही स्टार के बीच में जो मून का काम है वह राज्य के संदर्भ में सीएम कर रहे हैं। तो जब सीएम, देखो हमने जाना था केंद्रीय मंत्रिपरिषद में या केंद्रीय मंत्रिपरिषद का एग्जिस्टेंस या अस्तित्व तभी आता है जब पीएम ओथ ले लेते हैं। जब पीएम जो व्यक्ति है वह अपने पद की शपथ ले लेते हैं उसके बाद ही अस्तित्व आता है, उसके पहले नहीं अस्तित्व में आती है। और उनके अस्तित्व से ही केंद्रीय मंत्रिपरिषद का अस्तित्व, अगर उनकी मृत्यु हो जाए, वो त्यागपत्र दे दे, किसी तरह से अगर सरकार गिर जाए, मंत्रिपरिषद खत्म, है ना। तो मंत्रिपरिषद यहाँ पर क्या होगी, अगर मान लीजिए सीएम जो है वह इस्तीफा दे देंगे तो मंत्रिपरिषद तो स्वतः विघटित, उसको कुछ करना ही नहीं है, स्वतः विघटित है, क्योंकि एक के होने से जब दूसरे का अस्तित्व होता है तो जब पहला नहीं है तो दूसरा वैसे भी नहीं है। तो यहाँ पर क्या है, क्योंकि मुख्यमंत्री मंत्रिपरिषद का प्रमुख है, सो अगर उन्होंने इस्तीफा दे दिया तब डेफिनेटली काम खत्म हो गया। तो यहाँ पर सारे जो स्टेटमेंट है वह इसमें सही होंगे, ठीक है। चलो आओ अब एक मैं आपको बताती हूँ कि आखिर मंत्रिपरिषद के या मंत्रियों के उत्तरदायित्व कैसे होते हैं, इनकी कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटीज की हम बात करेंगे, ठीक है। उत्तरदायित्व की हम बात करेंगे। देखो तो तीन तरह के उत्तरदायित्व हैं, एक तो सामूहिक है, व्यक्तिगत और विधिक है। सामूहिक, जैसे कि हमने केंद्रीय मंत्रिपरिषद की बात की थी, केंद्रीय मंत्रिपरिषद में सामूहिकता का सिद्धांत क्या कहता है कि हम तो डूबेंगे लेकिन तुम्हें भी ले डूबेंगे। एक सामूहिकता का सिद्धांत है और सामू-, सामूहिकता या एकजुटता के सिद्धांत पर ही वह काम करती है। अगर पूरी मंत्रिपरिषद एक तरफ जा रही है, कोई एक व्यक्ति अगर दूसरी साइड चला गया तो वो आउट हो गया, समझो आउट हो गया इन सेंस। अगर मान लो मंत्रिपरिषद का एक निर्णय था, मंत्रिपरिषद की एक सलाह थी, तो ब-, जो बाकी जो भी मंत्री हैं कैबिनेट के, मंत्रिमंडल के जो भी मंत्री हैं, वो इत, मतलब उसी सलाह के साथ ही जाना होगा, या तो उस सलाह को मानो या त्यागपत्र दे दो। ठीक वैसे ही बात राज्य मंत्रिपरिषद के संदर्भ में है। तो यहाँ पर देखो, अगर हम सामूहिक उत्तरदायित्व की बात करेंगे तो जो कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी है बेसिकली, अगर हम सामूहिकता के सिद्धांत की बात करेंगे, सामूहिक उत्तरदायित्व किसके प्रति होगा? विधानसभा के लिए। सामूहिक उत्तरदायित्व विधानसभा के प्रति होगा। अगर सामूहिक उत्तरदायित्व विधानसभा के प्रति है तो याद रखना कि जो विधानसभा है वो बेसिकली आपको हटा सकती है। कब हटा सकती है? आर्टिकल 164 ये कहता है। देखो आर्टिकल 164 बेसिकली इस बात को कहता है।
आर्टिकल 164 में ये बात निहित है कि विधानसभा के प्रति सामूहिक रूप से जो मंत्रिपरिषद है राज्य की वह उत्तरदायी होगी। इसका मतलब ये है कि जो भी वह काम कर रहे हैं अगर वो संयुक्त रूप से उत्तरदायी है, मतलब एक मंत्री की बात नहीं हो रही, सभी मंत्रियों की बात हो रही कि वो संयुक्त रूप से किसके प्रति उत्तरदायी है, विधानसभा के प्रति उत्तरदायी होंगे और वो बेसिकली एक टीम की तरह काम करेंगे। वो कैसे काम करेंगे? एक टीम की तरह काम करेंगे। जैसे कि टीम से अगर कोई व्यक्ति हट गया तो वह इंडिविजुअल हो गया, फिर वह टीम नहीं है। तो टीम का मतलब क्या, हम कहते हैं टीम वर्क है, टीम वर्क है। टीम वर्क का मतलब क्या है कि सभी जो है वे साथ में काम कर रहे हैं। अगर एक ने मान लो कि अगर विराट कोहली ने सेंचुरी मारी तो उसमें ये नहीं कहेंगे कि विराट कोहली जीत गया, क्या कहेंगे, इंडिया टीम जीत गई। तो यहाँ पर क्या है कि एक टीम का कॉन्सेप्ट है पूरा। इसलिए तो कहा जाता है कि एक डूबेगा तो सब डूबेंगे, एक साथ तैरते हैं एक साथ डूबते हैं। कहा जाता है कि जो मंत्री परिषद रूपी जहाज है वह एक साथ तैरेगा एक साथ डूबेगा। तो जहाज में जितने भी मंत्री हैं एक ही साथ तैर रहे हैं, एक साथ डूब रहे हैं, ठीक है, एक डूबा बाकी सबको ले डूबा। तो यहाँ पर कुछ ऐसा कॉन्सेप्ट इसमें रहेगा। तो देखो अगर चूंकि अब विधानसभा के प्रति उत्तरदायी इनका संयुक्त रूप से होगा, कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी, तो अगर विधानसभा मंत्रिपरिषद के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव पारित कर दे तब क्या होगा? यूपीएससी इस बात को पूछ चुकी है, हालांकि पूछा केंद्रीय मंत्रिपरिषद के संदर्भ में था, मैं यहां पर लिख देती हूं, ठीक है। अब देखो, अगर विधानसभा मंत्रिपरिषद के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव पारित कर दे, अविश्वास प्रस्ताव पारित कर दे तो क्या होगा? एक क्वेश्चन बनाया था मैंने शायद, नहीं चलो खैर नेक्स्ट पूछ लूंगी, है ना। तो यहां पर देखो, अगर मंत्रिपरिषद के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव जो है, नो कॉन्फिडेंस मोशन, तब ऐसे में क्या होगा? तब ऐसे में क्या जो मंत्रिपरिषद है इसको त्यागपत्र देना पड़ेगा या नहीं? अगर ये पारित हो जाए तो सरकार गिर जाती है और त्यागपत्र देना होता है, सरकार को त्यागपत्र देना अनिवार्य है। अगर ये पारित हो गया, अगर ये नो कॉन्फिडेंस मोशन जो है, अविश्वास जो प्रस्ताव है, अगर ये पारित हुआ तब ऐसे में क्या होगा कि बेसिकली आपको अ, अ, जो है वह मंत्रियों, सभी मंत्री सहित अगर विधान परिषद के भी सदस्य जो हैं अगर वह उसमें मंत्री पद में शामिल है तो उन्हें भी बेसिकली जो त्यागपत्र है वह देना होगा। अच्छा, एक विकल्प के रूप में ये देखा जाता है सामूहिक उत्तरदायित्व में कि अगर बेसिकली जो जैसे कि हमने देखा था कि पीएम जो है वह केंद्रीय मंत्रिपरिषद के विघटन की सिफारिश कर सकते हैं या लोकसभा के विघटन की सिफारिश कर सकते हैं। ठीक वैसे ही सीएम के बारे में भी है कि इसका एक विकल्प ये है कि बेसिकली विधानसभा को भी विघटित करके नए चुनाव की जो घोषणा है वह राज्यपाल के द्वारा की जा सकती है और मंत्रिपरिषद जो है वो इससे भी हट सकती है। ठीक है, तो यहाँ पर एक बात और कि राज्यपाल उस मंत्रिपरिषद के पक्ष में कुछ नहीं कर सकता जिसने विश्वास खो दिया हो। तो राज्यपाल भी, अच्छा एक बात और कि जैसे कि मंत्रिपरिषद को जब तक वह अस्तित्व में था या उसको विश्वास प्राप्त था तब तक उसकी बात सलाह मानने के लिए राज्यपाल बाध्य था। अब ऐसे ही हमने पीएम के बारे में क्या जाना था, राष्ट्रपति के बारे में, कि राष्ट्रपति उस मंत्रिपरिषद की सलाह से बंधे हुए नहीं है, बाइंड नहीं है, जो अपना विश्वास खो चुकी हो लोकसभा में। पढ़ा था, सेम वही चीजें यहाँ पे भी अप्लाई कर लो। ठीक है, चलो तो सामूहिक उत्तरदायित्व की बात हमने एक और इसमें पढ़ी थी बच्चों। हमने जाना था कि बेसिकली कैबिनेट का जो भी फैसला होगा तो सभी मंत्री उससे जुड़े हुए हैं। इसमें एक और बात क्या है <clears throat> कि कैबिनेट के फैसले से जो कैबिनेट होगा, यहाँ पे मंत्रियों मुख्य जो विभाग के प्रमुख होंगे उनका समूह जो होगा कैबिनेट, ठीक है, तो कैबिनेट के फैसले से <clears throat> कैबिनेट के फैसले से सभी प्रतिबद्ध होंगे, कमिटेड होंगे, आप इधर उधर नहीं जा सकते, जो कैबिनेट का फैसला उसी के साथ जाओ, से सभी प्रतिबद्ध होंगे। अगर जो प्रतिबद्ध नहीं है, जो इत्तेफाक नहीं रखता, वो त्यागपत्र दे दे, सीधी बात है। तो इनके पास केवल दो ऑप्शन है कि या तो आप हाँ कर दो और मान जाओ, या दूसरी बात है टीम से बाहर जाओ। तो एक संयुक्त बेसिकली सामूहिक उत्तरदायित्व की बात की गई ना, इसलिए इसमें यह कहा गया कि ठीक है, कोई एक अगर कैबिनेट की या फिर जो केंद्रीय मंत्रिपरिषद उनकी राय या उनकी सलाह या उनके निर्णय के खिलाफ जा रहा है तो ऐसे में क्या किया जाए, वो त्यागपत्र दे दे और ऑप्शन नहीं है, या तो हाँ करो या तो साथ में, या तो फिर त्यागपत्र दे दे। तो यहाँ पर देखो कि कर्तव्य है बेसिकली जो भी मंत्री है उसका ये कर्तव्य है कि कैबिनेट का समर्थन करे, चाहे विधानमंडल के अंदर हो चाहे विधानमंडल के बाहर हो, और अगर वह नहीं है तो ऐसे में उसको त्यागपत्र देना पड़ेगा। अच्छा एक बात याद रखो, आज डॉक्टर अंबेडकर के द्वारा एक एग्जाम्पल मैं आपको बताती हूँ। आपको हिंदू कोड बिल याद है क्या? हिंदू कोड बिल में कई ऐसे जो सुधार है वह पेश किए गए थे और डॉक्टर अंबेडकर का बेसिकली मेन मोटिव ये था इस सुधार, तब वो कानून मंत्री थे, तो डॉक्टर अंबेडकर के द्वारा हिंदू कोड बिल पेश किया गया था और इसमें कई सुधार की बात की थी। उस वक्त हमारे जो पीएम है वह चाचा नेहरू थे, जवाहरलाल नेहरू जी थे, है ना। तो यहाँ पर देखो डॉक्टर अंबेडकर के द्वारा हिंदू कोड बिल में जो सुधार की बात की थी उसमें ये कहा था बेसिकली कई तरह के सुधार किए गए थे ताकि हिंदू धर्म में जो महिलाएं हैं उनकी स्थिति अच्छी हो, उन्हें संपत्ति में उत्तराधिकार मिल सके, उन्हें और भी कई जो समानता की बातें हैं वे मिल सके, कई मतदान और कई तरह के सुधारों की प्रक्रिया उस समय चल रही थी, उसमें हिंदू कोड बिल भी था। लेकिन इतना पुरजोर इसका विरोध हुआ, डॉक्टर अंबेडकर चूंकि कानून मंत्री थे, मतलब आप ये समझो कि जो मेन मंत्रिमंडल है उसमें ये शामिल थे, कानून मंत्री थे, तो मंत्रालयों के जो मेन प्रमुख होंगे या मेन मिनिस्ट्री जिसके पास होगी वह कैबिनेट, वो मंत्रिमंडल का सदस्य होगा, है ना। तो यहाँ पर देखो कि डॉक्टर अंबेडकर उस वक्त कानून मंत्री थे, लेकिन जब हिंदू कोड बिल का इतना ज्यादा विरोध हुआ, किसी भी धर्म की सुधार की अगर हम बात करेंगे इतना आसान नहीं था, कभी भी आसान नहीं था, कभी भी। तो यहाँ पर हिंदू कोड बिल में जब इतना विरोध हुआ तो त्यागपत्र देना पड़ गया था डॉक्टर अंबेडकर को, है ना। तो यहाँ पर क्या है कि बाकी मंत्रिमंडल की सलाह के साथ ही आपको जाना होता है, अदरवाइज त्यागपत्र। क्लियर है? चलो, तो ये 164 की बात होगी सामूहिक उत्तरदायित्व की। अब हम यहाँ पर बात करेंगे व्यक्तिगत उत्तरदायित्व की बात करेंगे। सामूहिक तो हमने देख लिया विधानसभा के लिए, ठीक है। अब देखो 164 ही ये कहता है व्यक्तिगत उत्तरदायित्व में, यहाँ पे भी आर्टिकल 164 कहता है कि बेसिकली जो मंत्री हैं वह राज्यपाल के प्रसाद पर्यंत होंगे। व्यक्तिगत उत्तरदायित्व किसके प्रति होगा? क्योंकि ये राज्यपाल के प्रसाद पर्यंत होंगे, राज्यपाल के प्रसाद पर्यंत होंगे। सो व्यक्तिगत उत्तरदायित्व किसके प्रति है? किसी भी मंत्री का, राज्यपाल के लिए, मुख्यमंत्री के लिए या फिर विधानसभा के लिए? राज्यपाल के लिए, है ना, राज्यपाल के लिए होगा। हालांकि ये हटा तभी सकते हैं उस पर्टिकुलर मंत्री को जब जो सीएम है बेसिकली वह कह दे, है ना। तो यहाँ पर देखो कि बेसिकली किसी भी मंत्री को कहा जाता है, राज्यपाल किसी मंत्री को तब भी किसी भी समय हटा सकता है जब विधानसभा विश्वास में हो, लेकिन सीएम की सलाह पर। तो ये कैसे हटाएंगे? मुख्यमंत्री की सलाह पर। तो किसी एक मंत्री को तो हटाया जा सकता है ना, तो मुख्यमंत्री की सलाह पर, मुख्यमंत्री की सलाह पर हटाया जा सकता है। क्लियर? नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट है इसमें कि अगर मुख्यमंत्री, अगर किसी तरह का कोई मतभेद है और मंत्री के कार्यकलाप से वह संतुष्ट नहीं है तो मुख्यमंत्री बेसिकली उनसे त्यागपत्र भी मांग सकता है या वह राज्यपाल को बर्खास्त करने के लिए भी कह सकते हैं। तो यहाँ पर ऐसा नहीं है कि वह राज्यपाल के प्रसाद पर्यंत भी हैं, तो यहाँ पर सीएम के पास भी पावर होते हैं कि अगर वो क्या है बेसिकली त्यागपत्र मांग सकते हैं, किसी मंत्री से त्यागपत्र की मांग कर सकते हैं, त्यागपत्र मांग सकते हैं, या इनके पास दूसरा ऑप्शन है कि त्यागपत्र नहीं दे रहे तो सीधा बर्खास्त कर दो, और ये बर्खास्त खुद नहीं करेंगे, ये राज्यपाल से कहेंगे, राज्यपाल द्वारा बर्खास्त, राज्यपाल द्वारा बर्खास्त करने के लिए भी कह सकते हैं, ठीक है। तो वैसे तो पर्टिकुलर अगर हम इंडिविजुअल की बात करें तो राज्यपाल, लेकिन सीएम की सलाह से, और इसके अलावा त्यागपत्र और बर्खास्त भी इनको किया जा सकता है। और बेसिकली सामूहिक उत्तरदायित्व को वे वे सुनिश्चित करने के आधार पर ही इस फैसले को लेते हैं। अच्छा, इसके अलावा एक और पॉइंट आता है विधिक उत्तरदायित्व। अब जानते हो विधिक उत्तरदायित्व का कॉन्सेप्ट हमने कहाँ से लिया? ये कॉन्सेप्ट हमने लिया है ब्रिटेन से। ब्रिटेन में आप देखेंगे राजा रानी का शासन है, वहां का जो संवैधानिक प्रमुख है बेसिकली वह अनुवांशिक रूप से है, है ना। तो वहां पे जानते हो क्या कहा जाता है, एक कहावत है कि राजा कभी गलत नहीं होता, और चूंकि राजा कभी गलत नहीं होता तो राजा ने तो आदेश दे दिया, बट उस आदेश पे जो साइन किए गए थे वह मंत्री के थे, तो इसलिए अगर वो आदेश गलत था या उसकी संवैधानिकता पर प्रश्न चिन्ह उठता है तब इस आधार पर क्या होगा, वो मंत्री जेल जाएगा, राजा नहीं जाएगा। तो इसके पीछे एक कहावत है कि चूंकि राजा कभी गलत नहीं होता और अगर मंत्री ने सिग्नेचर किए थे तो थोड़ा सोच समझ के कर लेता, और अब वह अगर सोच समझ नहीं सकता तब ठीक है जेल जाए। तो यहाँ पर क्या है कि एक विधिक उत्तरदायित्व ब्रिटेन में सुनिश्चित किया गया है, लेकिन भारत में ऐसा कोई प्रावधान नहीं है। भारत में मंत्रियों का कोई विधिक उत्तरदायित्व नहीं है, इसलिए आप देखते हैं कि ज़रूरी नहीं है कि वह बहुत संवैधानिक तरीके से काम कर रहे हैं। वो हो सकता है कोई ऐसा बिल भी ले आए जो संविधान के खिलाफ हो, जो संविधान के या फिर फंडामेंटल राइट का उल्लंघन करता हो, बट उनके खिलाफ कोई ऐसी लीगल रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है, कोई ऐसा लीगल एक्शन मंत्रियों के खिलाफ नहीं लिया जाता, क्योंकि इंडिया में मंत्रियों का विधिक उत्तरदायित्व सुनिश्चित नहीं किया। लेकिन हम जब ब्रिटेन की बात करेंगे, ब्रिटेन में इनका विधिक उत्तरदायित्व भी सुनिश्चित किया गया है, भले ही गलती राजा की हो पर जेल तो मंत्री ही जाएगा, ठीक है, ये बात इसमें तय की गई। तो देखो विधिक उत्तरदायित्व की हम बात करेंगे कि विधिक जिम्मेदारी बेसिकली अगर हम ये कहें कि केंद्रीय मंत्रियों के लिए है, राज्य के मंत्रियों के लिए नहीं, गलत हो जाएगा। तो हमने इसको अपनाया ही नहीं है बेसिकली, है ना। तो ये हमने व्यवस्था ब्रिटेन से ली। तो हम देखेंगे कि केंद्रीय मंत्रियों की तरह राज्य मंत्रियों की भी राज्य मंत्रियों की भी कोई विधिक जिम्मेदारी नहीं है, कोई विधिक जिम्मेदारी नहीं है। इस नहीं को थोड़ा सा हाईलाइट कर लेना। ब्रिटेन में लेकिन है, ध्यान रखना, ब्रिटेन में इस तरह का जो विधिक उत्तरदायित्व मंत्रियों का वह सुनिश्चित किया गया है, ठीक है। अब देखो हमने देखा कि राज्यपाल के द्वारा अगर कोई लोक अधिनियम है उनके आदेश पर मंत्री के हस्ताक्षर की आवश्यकता नहीं है, लेकिन ब्रिटेन में ऐसा होता है। इसके अलावा न्यायालय जो है वह मंत्री के द्वारा राज्यपाल को दी गई सलाह की समीक्षा भी नहीं कर सकता। अब सलाह की समीक्षा वह कर सकता था कब, जब विधिक उत्तरदायित्व होगा। तो न्यायालय ना तो समीक्षा करता और ना ही राज्यपाल का जो अधिनियम है आदेश था उस पर मंत्री के हस्ताक्षर हो रहे। लेकिन ये दोनों बातें कहाँ पे हो सकती हैं, ब्रिटेन में हो सकती है, ठीक है, ध्यान रखना। चलिए, तो केंद्रीय मंत्रियों की तरह मंत्रियों की भी कोई विधिक जिम्मेदारी नहीं है और इसलिए सलाह की भी मंत्रियों द्वारा दी गई सलाह, मंत्रियों द्वारा दी गई सलाह की न्यायिक समीक्षा नहीं हो सकती। न्यायिक की आपने कोई जो सलाह है वह आखिर क्यों दी, है ना। तो इस तरीके से हमने सामूहिक उत्तरदायित्व की बात कर ली, व्यक्तिगत, और यहाँ पर हमने विधिक उत्तरदायित्व की बात कर ली, ठीक है। चलो एक प्रश्न देखो, मंत्रियों के उत्तरदायित्व के संदर्भ में निम्न पर विचार कीजिए। क्वेश्चन कहता है ब्रिटेन के विपरीत भारतीय संविधान में मंत्री के विधिक उत्तरदायित्व का कोई प्रावधान नहीं है। क्या लिखा है? ब्रिटेन के विपरीत, ब्रिटेन के विपरीत यदि कोई मंत्री कैबिनेट के फैसले से सहमत नहीं है और वह इसकी प्रतिरक्षा करने को तैयार नहीं है तो उसे त्यागपत्र दे देना चाहिए। यदि लोकसभा, राज्य विधानसभा अविश्वास प्रस्ताव पारित कर दे तो संपूर्ण केंद्रीय मंत्रिमंडल और राज्य मंत्रिपरिषद को राज्यसभा, राज्य विधान परिषद के मंत्रियों सहित त्यागपत्र देना पड़ेगा। आप सोचेंगे इसमें राज्यसभा भी आ गया, इसमें राज्य विधान परिषद भी आ गया, तो एक बेसिकली कंपैरेटिव क्वेश्चन है जिसमें केंद्र की विधानमंडल और केंद्र की जो विधायक, केंद्र की जो बेसिकली विधायिका थी उसके साथ साथ इसको जोड़ दिया, ठीक है। तो यहाँ पर याद रखना ये सारे स्टेटमेंट सही है, ठीक है। तो ये तो हमने समझ ही लिया, हमने ये भी जाना सामूहिकता के सिद्धांत में कि भाई अगर साथ में नहीं आ सकते त्यागपत्र दे दो, ठीक है। इसके अलावा अविश्वास प्रस्ताव अगर नो कॉन्फिडेंस मोशन आ जाता है तो ऐसे में नो कॉन्फिडेंस मोशन के तहत सभी मंत्रियों को त्यागपत्र देना पड़ेगा। चाहो ये भी तो हो सकता है ना, जरूरी थोड़ी केवल विधानसभा के मंत्री जो है वह मंत्रिमंडल में शामिल है। मंत्रिमंडल में तो समटाइम ऐसे लोग भी मंत्री होते हैं जो कि हो सकता है उच्च सदन के हों, है ना। लोकसभा के संदर्भ में राज्यसभा के भी लोग हो सकते हैं, विधानसभा के संदर्भ में विधान परिषद, जिन राज्यों में विधान परिषद है वहां पर एटलीस्ट। तो यहाँ पर ये तीनों ही स्टेटमेंट जो है वह सही है। चलो अब इसमें लास्ट हमें देखना है कि आखिर मंत्रिपरिषद का जो गठन है वह कैसे होगा। मंत्रिपरिषद का गठन वैसे तो हमने देख लिया कि सदस्य संख्या जो है वह कितनी होगी, और हमने ये भी देख लिया कि बेसिकली संविधान में मंत्रिपरिषद का जो आकार है वह आखिर कितना होगा। तीन चार पॉइंट्स हमें इसमें डिस्कस करने हैं। सबसे पहली बात जो है वह हम यहाँ पर आकार की चर्चा करेंगे। क्या इसका जो साइज है या जो आकार है, क्या इसकी बात संविधान में की गई है? तो पहले ही मैंने आपसे बच्चों क्वेश्चन पूछ लिया कि नहीं, तो याद रखना कि इसका आकार कितना होगा संविधान में नहीं लिखा है। संविधान में आकार नहीं है। अगर नहीं है तो फिर आकार क्या होगा, क्या साइज होगा मंत्रिपरिषद का? तो यहाँ पर मुख्यमंत्री जो है वह समय और परिस्थिति के हिसाब से इसका जो निर्धारण है वह करता आया था। ठीक है, केंद्रीय मंत्रिपरिषद की बात करेंगे तो जैसे केंद्रीय मंत्रिपरिषद में है ठीक वैसे ही यहाँ पर है। ठीक है, केंद्रीय मंत्रिपरिषद की तरह ही यहाँ पर है कि इसमें बेसिकली कितने मंत्री होंगे, तो हम देखेंगे तीन वर्ग होंगे। इसमें कितने तरह के मंत्री होंगे, बेसिकली तीन वर्ग होंगे। पहला जो कि कैबिनेट मंत्री होंगे, पहला जो कि कैबिनेट मंत्री होंगे। और याद रखना कि मंत्रालय शब्द का जो प्रयोग है वह केवल केंद्र के स्तर पर किया जा रहा है, मंत्रालय शब्द का प्रयोग राज्य के स्तर पर नहीं किया जाएगा। राज्य स्तर की अगर हम बात करें तो राज्य सरकार विभागों में बटा होता है, ना कि मंत्रालयों में। तो यहाँ पे बेसिकली जो कैबिनेट हम कह रहे हैं ना, ये कैबिनेट बेसिकली क्या होगी, ये उन विभागों के प्रमुख मंत्री होंगे। ठीक है, सेकंड हम देखेंगे कि राज्य मंत्री और उपमंत्री होंगे, यहाँ पर राज्य मंत्री होंगे, तीसरे यहाँ पे उपमंत्री होंगे। ठीक है, अब देखो कि तीनों वर्ग की सेम वही हमने देखा कि इन तीनों में आखिर जो डिफरेंस है वह क्या होगा, जैसे कि हमने केंद्र में बात की थी ठीक वही डिफरेंस यहाँ पर होगा। अच्छा, इसके अलावा देखो कि समटाइम्स इस ये जो केंद्रीय मंत्रिपरिषद है, इस केंद्रीय मंत्रिपरिषद में एक उप प्रधानमंत्री भी होता है, माफ कीजिए उप मुख्यमंत्री, उप मुख्य प्रधानमंत्री की बात करेंगे तो ये केंद्र के संदर्भ में। अगर हम उप मुख्यमंत्री की बात करेंगे, संविधान में प्रावधान नहीं है, राजनीतिक कारणों से समटाइम, राजनीतिक व स्थानीय कारणों से, राजनीतिक व स्थानीय कारणों से जो नियुक्ति है वह की जाती है, संविधान में ऐसा कोई प्रावधान नहीं है। आगे समझ में इस बात को। साथ ही देखो कि कैबिनेट जो मंत्री है इनके पास मुख्य विभाग होंगे, जैसे कि गृह, शिक्षा, वित्त और कृषि। अगर हम कैबिनेट की बात करेंगे तो इनके पास मुख्य विभाग होंगे, जैसे कि कृषि विभाग है, वित्त विभाग है, शिक्षा विभाग है, है ना। और एक स्टेटमेंट यहाँ पे ऐसे लिख लो कि मंत्रालय शब्द केंद्र हेतु होगा, मंत्रालय शब्द केंद्र के लिए है, राज्य के लिए तो विभाग है, है ना। राज्य के लिए क्या शब्द यूज होगा, विभाग। तो राज्य विभागों में बटा है, पोर्टफोलियो में बटा है, ना कि मिनिस्ट्री में बटा हुआ है। सो कैबिनेट मंत्री क्या होंगे कि राज्य सरकार के महत्वपूर्ण जो विभाग है वो इनके पास होंगे और ये सभी कैबिनेट के सदस्य होंगे। जो राज्य का मंत्रिमंडल बनेगा ना, जो राज्य का मंत्रिमंडल बनेगा, तो ये सभी क्या होंगे, मंत्रिमंडल के सदस्य होंगे। मंत्रिमंडल की जो बैठकें हैं इन सभी में भाग लेंगे, नीति निर्धारण में प्रमुख भूमिका होगी और हम देखेंगे कि इनकी जिम्मेदारी जो है वह सबसे ज्यादा होगी, ये सबसे मेन होंगे। दूसरा देखो कि राज्य मंत्री की बात करेंगे तो इन्हें स्वतंत्र प्रभार दिया जाता है। अगर हम यहाँ पर राज्य मंत्री की बात करेंगे, ये क्या है, ये स्वतंत्र प्रभार वाले हैं, ये स्वतंत्र प्रभार वाले मंत्री होते हैं। और याद रखना ये कैबिनेट के सदस्य नहीं होते, ये एक अंतर होगा कि ये कैबिनेट के सदस्य नहीं होते, कैबिनेट की बैठक में भाग नहीं लेंगे, केवल तभी भाग लेंगे जब इन्हें कैबिनेट मंत्रियों के द्वारा बुलाया जाएगा या इनका कुछ विशेष अगर कोई प्रावधान है तभी जाके ये भाग लेंगे। अगर विशेष तौर पे कैबिनेट बुलाए तभी जाएंगे, अदरवाइज ये ना तो कैबिनेट के सदस्य होंगे और ना ही कैबिनेट की बैठकों में भाग लेंगे, कैबिनेट या मंत्रिमंडल, ठीक है। इसके बाद देखो कि हम देखेंगे कि बेसिकली जो कैबिनेट मंत्री है ना, कैबिनेट मंत्रियों के साथ साथ कुछ कुछ मंत्रियों को अलाइन कर दिया जाता है कि आप इनके जो प्रशासनिक और बाकी विभागीय कार्य है उसमें आप सहायता करेंगे, तो ऐसे जो मंत्री है वह उप मंत्री कहलाएंगे। इन उप मंत्रियों के पास किसी भी तरह के जो विभाग है उनका स्वतंत्र प्रभार नहीं होता है, बल्कि ये क्या करेंगे कि बेसिकली एक जो सहयोग है वह करेंगे और ये भी कैबिनेट के सदस्य नहीं होते और ना ही ये कैबिनेट की बैठकों में भाग लेंगे। तो इन तीनों में बेसिकली जो मेन अंतर की हम बात करेंगे वह क्या है, तो एक हम देखेंगे कि इन सभी के ऊपर जो सर्वोच्च प्राधिकारी होगा, सर्वोच्च शक्ति किसकी है, सीएम की है। सर्वोच्च वो सीएम क्या है, सीएम का मेन काम होगा कि किसके पास जो है कृषि विभाग है, वित्त है, शिक्षा है, क्या विभाग जो है वह सफल करने, ये सारे काम जो है वह सीएम कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर देखो अगर हम देखेंगे कैबिनेट क्या होता है, राज्य मंत्रिमंडल में कैबिनेट वह छोटा हिस्सा जिसमें कि मुख्य मुख्य जो विभाग के मंत्री हैं वो शामिल होंगे, यहाँ पर ये कैबिनेट होगा। अब कैबिनेट का ठीक वैसा ही काम होगा जैसे कि केंद्रीय मंत्रिपरिषद का काम हुआ करता था कि जो भी बैठकें हैं उनको करना, मुख्य नीति निर्धारण करना, राज, राज्य सरकार के बीच में समन्वय करना, विभागों की नीतियां देखना और भी बहुत सारे जो काम है बेसिकली वह कैबिनेट करेगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है कि राज्य सरकार में अगर हम देखें कि वास्तविक जो कार्यकारिणी है वह कौन होता है, कैबिनेट होता है, ठीक है। चलो कैबिनेट की अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पर जो कैबिनेट है, ये कैबिनेट क्या करता है, कैबिनेट तो आप जान ही गए कि है क्या, ठीक है। तो कैबिनेट जो है वह रियल एग्जीक्यूटिव है, रियल एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी इसके पास है, क्योंकि मेन नीति निर्धारण का जो काम है वह यही कैबिनेट कर रहा है, ठीक है। ये कैबिनेट बेसिकली क्या काम कर रहा है, ये कैबिनेट करेगा एक छोटा सा बेसिकली हम कहेंगे एक छोटा सा भाग है जिसमें कि मुख्य जो इम्पोर्टेंट इंपॉर्टेंट मंत्री है वह शामिल होंगे। तो एक छोटा सा भाग है, रियल एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी है, एक छोटा मंत्रिमंडल होगा पर इसका मेन काम जो है नीति निर्माण में मुख्य भूमिका इसी की होगी। नीति निर्माण में मुख्य भूमिका। अगर हम देखेंगे डिसीजन कौन ले रहा है तो डिसीजन राज्य विधानमंडल थोड़ी ले रहा है, पूरा डिसीजन मेन कैबिनेट होता है। केंद्र सरकार में कैबिनेट है, मतलब जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट मंत्रालय के प्रमुख है उनके साथ बैठकों के निर्णय लिया जा रहा है, पॉलिसी मेकिंग की जा रही है, ठीक वैसे ही राज्य के संदर्भ में भी है। तो राज्य सरकार की हम देखेंगे कि प्रशासनिक व्यवस्था का मुख्य समन्वयन यही होगा, जो राज्य की प्रशासनिक व्यवस्था है, प्रशासनिक व्यवस्था का मुख्य समन्वय, ठीक है, मुख्य समन्वयक जो है मेन समन्वयकर्ता या सभी विभागों के बीच में एक जो समन्वय संतुलन है वो बना रहे, कंट्रोल बना रहे सरकार का, वो सारा काम यही करेगा। राज्यपाल के सलाहकार की बात करेंगे, आपात प्रबंधन का काम करेगा। आप अब जैसे कि हम राज्यपाल की सलाह की बात करें तो राज्यपाल को पूरा विधानमंडल के, अगर यूपी के अगर हम लेजिस्लेचर की बात करें तो अगर 400 से ज़्यादा मेंबर है तो क्या सारे सलाह देंगे राज्यपाल को? सारे सलाह देंगे या फिर उसमें मंत्रिमंडल जो है वो सलाह देगा, और वो भी उसमें भी सीएम बताएगा। सीएम अपनी एक मुख्य जो नीति है वो बना लेगा, मेन सलाह बना लेगा, उसके आधार पर वह राज्यपाल को सलाह दे देंगे। तो यहाँ पे पूरा विधानमंडल थोड़ी जाएगा कि 400 लोग चले गए कि अब ये सलाह, वो किसकी किसकी सुनेंगे बताओ। तो यहाँ पर क्या किया गया कि हम कलेक्टिव बेस पर काम कर रहे हैं कि तो इसलिए तो है कि भाई सामूहिकता के आधार पर काम कर रहे हैं, एक ने डिसीजन है सबने उस पर अग्री कर दिया, तभी तो सरकार जो है वह आराम से चल रही है। तो यहाँ पर देखो राज्यपाल का मुख्य, तो राजनीतिक प्रशासनिक व्यवस्था में हम देखेंगे सर्वोच्च नीति निर्धारक का जो काम है वह कैबिनेट का होगा, ठीक है। अब देखो हम कैबिनेट समितियां भी कुछ कुछ होती हैं, जैसे कि हमने मंत्रिमंडलीय समितियां की बात की थी, ठीक वैसे ही कुछ कैबिनेट समितियां भी बनाई जाती हैं। कैबिनेट समितियां, ये समितियां क्या काम करती है? कैबिनेट समितियां। अब इसमें क्या क्या समितियां, मतलब हमने जाना था कि बेसिकली ये पैनल ऑफ एमएलएज होगा, जैसे कि पैनल ऑफ एमपीज हमने समितियों की बात की थी, ये भी पैनल ऑफ एमएलएज होगा, ठीक है। बेसिकली जो विधायक हैं उनका एक समूह, तो उनका एक पैनल होगा। कैबिनेट समितियां जो है उनका मेन काम क्या होगा? मेन काम होगा कि किसी पर्टिकुलर जो विषय है, कोई विधायी विषय है, उस पर बेसिकली नीति निर्माण का जो काम है वह कर दे। तो बेसिकली इनकी नियुक्ति की बात करेंगे, नियुक्ति मुख्यमंत्री करेंगे, कब करेंगे, आवश्यकता अनुसार परिस्थितिवश करेंगे। ये भी बेसिकली ठीक दो तरह की होंगी, एक तो अस्थायी और दूसरी अस्थायी, ठीक है। तो ये दो, दो तरह की होंगी, एक तो होगी स्थायी परमानेंट और दूसरी होगी अल्पकाल। अल्पकालिक जो काम खत्म होने के साथ कोई काम के लिए पर्टिकुलर शुरू की गई थी कि मान लीजिए शिक्षा में सुधार करना है, तो शिक्षा में सुधार के लिए बेसिकली इनका गठन किया गया था, जैसे ही वो शिक्षा में सुधार का काम हुआ खत्म हो गई। तो यहाँ पर क्या है कि किसी पर्टिकुलर एक विषय के लिए किया गया था, उसके बाद इसको खत्म कर दिया गया है ना। तो यहाँ पर देखो कि कैबिनेट के सामने जो है इनका मेन काम क्या होगा, इनको सुझाव देना। कैबिनेट के सामने सुझाव देना, नीति निर्धारण जो करना है वो बेसिकली चूंकि विधानमंडल के पास टाइम लिमिटेड होता है और किसी कानून को बनाने के लिए बहुत डीप नॉलेज की ज़रूरत होती है और इसलिए ये जो समितियां हैं बेसिकली वह काम करती हैं। तो जो कैबिनेट है वह विभिन्न समितियों के माध्यम से ही काम जो है वह करता है। ठीक है, चलो अब जल्दी से एक बार रिवाइज करते हैं। तो हम राज्य सरकार पढ़ रहे थे और हम राज्य मंत्रिपरिषद की बात कर रहे थे। हमने जाना आर्टिकल 163, 4, 6, 7 एंड 177। ठीक है, हमने परामर्श की प्रकृति, नियुक्ति, शपथ शर्तें, मंत्रियों के तीन तरह के उत्तरदायित्व, सामूहिक, विधिक, व्यक्तिगत की बात कर ली, कैबिनेट, कैबिनेट समितियों की बात कर ली। ठीक है, इसमें हमने शुरुआत से देखा, एक कंपैरिजन हमने देखा आर्टिकल 74, 163 का। ठीक है, इसके साथ ही हमने परामर्श शब्द की बात की कि ये जो परामर्श है वह कैसे होगा, तो न्यायालय इसकी जांच नहीं करेगा। हमने एक अ, अ, केस की बात की शमशेर सिंह की, जिसमें हमने जाना कि राज्यपाल की संतुष्टि उनकी व्यक्तिगत नहीं बल्कि मंत्रिपरिषद की संतुष्टि होगी। आर्टिकल 163, आर्टिकल 164 में काफ़ी सारे मंत्रियों के संदर्भ में प्रावधान है। कुछ क्वेश्चन की बात की, 166 में देखा कि राज्य के राज्यपाल के द्वारा कार्रवाई का संचालन होगा। ठीक है, 167 की बात की और हमने 177 की बात की। ठीक है, मंत्रियों की नियुक्ति की बात हमारी होगी, मैं इसको हटा देती हूँ, ज़रूरत नहीं है इसकी। मंत्रियों के उत्तरदायित्व की बात होगी, सामूहिक उत्तरदायित्व विधानसभा के लिए, व्यक्तिगत उत्तरदायित्व राज्यपाल के लिए है और विधिक उत्तरदायित्व है ही नहीं, विधिक उत्तरदायित्व है ही नहीं, है ना। तो ये सारी बातें हमारी हो गई। मंत्रिपरिषद के गठन की बात हो गई, आकार, तीन वर्ग, उप मुख्यमंत्री होगा नहीं होगा, कैबिनेट की बात हो गई, कैबिनेट और कैबिनेट समितियों की बात हो गई और लास्ट में हमने कुछ क्वेश्चंस देखे। ठीक है, लास्ट में हमने कुछ क्वेश्चंस देखे, तो आपको याद करना है 163, 4, 6, 7 एंड 77। तो ये था आपका राज्य मंत्रिपरिषद। स्टेट गवर्नमेंट में हमने यहाँ पर आज तीसरे टॉपिक की बात कर ली। तो स्टेट गवर्नमेंट में हमने सबसे पहले जाना था राज्यपाल, राज्यपाल के बाद हमने बात की थी सीएम की और सीएम के बाद हमने आज राज्य मंत्रिपरिषद State Council Of Ministers की बात की थी। और अब हम नेक्स्ट जो हमारा चैप्टर होगा स्टेट लेजिस्लेशन को, को लेकर होगा। ठीक, जैसे कि संसद आपने देखा था कि एक, एक लार्जेस्ट टॉपिक है, लगभग 40 पेज के आसपास है, वैसे ही आपका जो राज्य का विधानमंडल है उसमें भी बहुत सारी प्रक्रियाएं हैं। तो नेक्स्ट जो आपका टॉपिक है वो थोड़ा सा लंबा होने वाला है, नेक्स्ट लेक्चर स्टेट लेजिस्लेचर का, उसमें हम सारी व्यवस्थाओं को बात, बात करेंगे। साथ ही जैसे कि हमने राज्यपाल और राष्ट्रपति की तुलना करी थी, वैसे ही हमने संसद और राज्य के विधानमंडल की भी तुलना, उनकी शक्तियाँ और भी उनके जो कार्य हैं, स्थगन प्रस्ताव, सारी चीज़ों की हम चर्चा करेंगे। मिलते हैं हम अपनी नेक्स्ट क्लास में। Thank you, thank you so much.